उस कर्मचारी की बातों ने विकास को अंदर तक हिलाकर रख दिया। हमेशा होनहार औलाद कहने वाले कानों ने पहली बार लापरवाह शब्द जो उसके पूरे शरीर को सुन्न कर गया था। उसकी आंखों में पानी तैर आया। उसने तुरंत ही एक नंबर डायल किया और बोला, हेलो सिया। उधर से आवाज आई, हेलो आकाश, कैसे हो आप? विकास कहने लगा, सिया, मुझे अस्पताल में को जो अपने अस्पताल को फिर से उसी ऊंचाई पर लेकर जाना है जहां मैं पहले था। मेरी वजह से बहुत से लोगों को ठेस पहुंची है, उनकी उम्मीद चूर चूर हुई है। आज मैं अपनी आंखों से देख चुका हूँ। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा सिया, मैं कैसे उसकी भरपाई करूं। उधर से सिया कहने लगी, विकास मुझे अफसोस है, तुम्हें समझ भी आया तो सब कुछ खोने के बाद, पर कोई नहीं, अब तुम्हारे पास खोने का लिए कुछ नहीं है और मैं अपने फियोन्सी से तुम्हें लोन दिलवा देती हूँ। पैसे और टैलेंट किसी को भी ऊंचाई पर पहुंचा देते हैं। विकास कहने लगा, thank you so much Siya, please loan थोड़ा जल्दी से पास करवाना, मुझे कुछ मशीनों का रिन्यू भी कराना है। विकास ने कहा तो सिया कहने लगी कि ओके, मैं जल्दी से बात करके तुम्हें उनसे मिलवाती हूँ, और हाँ विकास, अगले महीने मेरी शादी है और तुम्हें ज़रूर आना है, अपना ख्याल रखना, कहकर सिया ने फ़ोन रख दिया। विकास केबिन में बैठा गहरी सोच में डूबा था और अपने मम्मी पापा को याद कर रहा था। तभी सर पर एक झुर्रीदार हाथ का एहसास हुआ उसे और उसने देखा तो एक बुढ़िया अपने जो हाथ से उसका जो सिर को सहला रही थी और कहने लगी, सोने सा निर्मल है तू बेटा, तेरा मन बहुत अच्छा है, तूने मेरे पति की जान बचाकर बहुत उपकार किया है मेरे पर, भगवान करे तेरी सबसे अजीज चीज तुझे जल्दी मिल जाए। उसके शब्द सुनकर विकास के जहन में मूर्ति की सारी यादें ताजा हो गईं, लेकिन दूसरे ही पल अपनी मम्मी पापा को फांसी पर लटका सोचकर वह गुस्से में चीख उठा, बोला, नहीं चाहिए मुझे कोई अजीज, भूल जाना चाहता हूं मैं उसकी हर छोटी से छोटी चीज। अम्मा, मैं नफरत करता हूं उस अजीज शब्द से भी, इसलिए मुझे कुछ देना ही है तो मेरे लिए शगुन की दुआ करो अम्मा। विकास बोल तो रहा था पर सब बोल भूलने में जो उसे अभी बहुत समय लगना था, लेकिन मनी मन उसे अम्मा की दुआ जल्दी कबूल होने का भी एहसास हो रहा था। तो बुढ़िया माई कहने लगी, हाँ बेटा, मैंने तेरे लिए शगुन की ही दुआ की है, तभी तो अजीज शब्द ने उसी शगुन की याद दिला दी तुझे। और उसने मुस्कुराते हुए कहा, मेरे बच्चे को लेकर चली गई। उसके जाते ही विकास केबिन के कीबोर्ड पे रखी मूर्ति की तस्वीर जोर से दीवार पर दे मारा, जिससे उसके टुकड़े टुकड़े हो गए। अब भूल कर भी मेरे सामने मत आना मूर्ति, क्योंकि विकास अब बदल चुका है। तुम्हें तकलीफ में देखकर परेशान हो उठने वाला विकास तुम्हें तकलीफ में देखकर भी नहीं सोचेगा। I hate you, मैं तुमसे बहुत नफरत करता हूँ मूर्ति। विकास ने कांच के टुकड़े को मुट्ठी में भींच कर कहा, जिससे उसके हाथ में खून की धारा बहने लगी और जो खून था वह मूर्ति की तस्वीर के माथे पर गिरने लगा। चांदनी के हाथ से पानी का गिलास उधर छूट गया। क्या हुआ चांदनी, तुम तो हमेशा संभल कर हर काम करती हो, हर चीज का ध्यान रखती हो। प्रशांत ने न्यूज़पेपर पढ़ते हुए पूछा। प्रशांत सिया का मंगेतर था और चांदनी उसके यहाँ पर जो नौकरानी थी। चांदनी ने गर्दन हिलाकर जवाब दिया और किचन में चली गई। अरे चांदनी, आज तुम्हें तुम्हारे हाथ क्यों इतना कांप रहे हैं? क्या तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है? शांति ने नाश्ता बनाते हुए कहा। तो चांदनी कहने लगी, नहीं काकी, हुआ तो कुछ नहीं है, लेकिन आज कुछ टूटने का दर्द महसूस कर रही हूँ। चांदनी ने बड़ा सा घूंघट निकाले धीमे से जवाब दिया। तभी वे जो प्रशांत कहने लगा, मम्मी आपकी आप ही चांदनी से पूछिए, कोई प्यार व्यार का चक्कर तो नहीं है, क्योंकि अनकहा एहसास उसी के दर्द का महसूस किया जाता है। तो उसकी बात सुनकर चांदनी डाइनिंग टेबल पर नाश्ता लगाने चली गई और शांति देवी कहने लगी, क्यों उसे परेशान करता रहता है, उसने पहले ही कह दिया था कि वह मर्दों से बात नहीं करेगी, तब भी हमारे यहाँ काम कर सकती है। शांति ने प्रशांत को समझाते हुए कहा। तभी उसके फोन की घंटी बज उठी और वह बोला, ये लो मम्मी, अब ज़्यादा बोलने वाली का फ़ोन आ गया। एक चांदनी है जो बोलती ही नहीं, और यह एक डॉक्टर सिया मैडम है कि शादी से पहले ही इनके तेवर और बकबक। मम्मी इस प्यार में बहुत दर्द है यार। प्रशांत के बच्चे की तरह जो मुंह बनाकर मोबाइल को सर पर लगाने लगा और शांति जी कहने लगी, चुप कर नालायक, ये लव मैरिज है जिसे बकबक और तेवर सब झेलने पड़ते हैं। शांति जी हंसते हुए कहने लगी। तो उधर प्रशांत फोन उठाकर सिया से कहने लगा, इतनी देर क्यों लगा दी? सिया पूछने लगी फोन उठाने में। तो प्रशांत कहने लगा, अरे कुछ नहीं, हमारी घूंघट वाली नौकरानी के हाथ से पानी का गिलास फूट गया था, बस उसी पर ध्यान चला गया। प्रशांत ने मुस्कुराकर कहा। तो उसकी बात सुनकर सिया ने हंसकर कहा, फिर ठीक है, लेकिन उसे लगी तो नहीं? तो प्रशांत बोला, पता नहीं, लेकिन उसे देखकर ऐसे लगता है जैसे कोई जान पहचान हो। उसकी शकल तो नहीं देख पाई, लेकिन एहसास जुड़ गया है। शकल तो अब तक मैंने भी नहीं देखी है। जो प्रशांत कहने लगा, दो साल हो गए उसे हमारे यहाँ काम करते हुए। खैर छोड़ो, ये बताओ सिया, तुमने इतनी सुबह कॉल क्यों किया? तो सिया कहने लगी, अरे हाँ प्रशांत, मेरा दोस्त विकास है, मैंने बताया था ना, जिसके अस्पताल में मैं पहले जॉब करती थी, उसकी लापरवाही की वजह से बहुत से जो उसे बहुत लॉस हो गया था। फिर से अस्पताल को सही पोजीशन पर लाना चाहता है, इसलिए उसे लोन की ज़रूरत है। मैंने तुम्हारे बारे में उसे बता दिया। प्लीज़ प्रशांत, उसकी मदद करना, सिया ने गंभीरता से कहा। प्रशांत सोचते हुए बोला, ठीक है, अभी दो घंटे मैं यहीं हूँ, उसे यहीं आने के लिए बोल दो।
सिया ने फोन करके विकास को प्रशांत के घर जाने के लिए कहा। प्रशांत के घर के सामने जैसे ही गाड़ी आकर रुकी, एक हवा का झोंका चांदनी के घूंघट को हल्का सा उड़ाकर चला गया। विकास गाड़ी से बाहर निकलकर प्रशांत का नंबर डायल करके कहने लगा, हेलो मिस्टर प्रशांत, मैं सिया का दोस्त डॉक्टर विकास। तो प्रशांत कहने लगे, अरे हाँ विकास जी, आप अंदर आ जाइए। और फोन कट करके उसने चांदनी को आवाज़ लगाई, चांदनी दरवाजे पर जो गेस्ट खड़े हैं उन्हें हॉल में ले आओ। उसकी आवाज़ सुनकर चांदनी ने जैसे ही दरवाज़ा खोला, एकदम ठगी सी खड़ी रह गई। विकास भी जाने पहचाने एहसास को महसूस करके एक पल के लिए सुन्न खड़ा हो गया। तभी उसकी तरफ देखने लगा, फिर अचानक अपना सर झटक कर अंदर आ जाऊं या वापस चला जाऊं, आप सामने दीवार बनकर क्यों खड़ी हैं? वह चांदनी से बोला। चांदनी घूंघट में ही थोड़ा पीछे हट गई, लेकिन उसकी आंखों से आंसू गिरने ही वाले थे कि उसने झट से पलटकर ओढ़नी से अपने आंसू पोंछे। विकास जैसे जैसे आगे कदम कर रहा रख रहा था, उसकी दिल की धड़कनें तेज हो रही थी। पायल की आवाज़ करती चांदनी भी उसके पीछे चल रही थी। उसने पलट कर देखा, तब चांदनी ने प्रशांत के कमरे में की तरफ जो इशारा कर दिया। विकास कहने लगा, ठीक है मैं चला जाऊंगा। विकास ने कड़क आवाज़ में कहकर वह आगे बढ़ गया, लेकिन चांदनी अब भी उसे घूंघट से एक नज़र देख रही थी। उधर विकास ने कहा, हेलो प्रशांत जी। विकास ने हाथ बढ़ाकर उससे हेलो कहा तो प्रशांत ने कहा, डॉक्टर आकाश प्लीज़ बैठिए। और दोनों आपस में बातचीत कर ही रहे थे कि चांदनी चाय नाश्ता लेकर आ गई। प्रशांत कहने लगा, आओ चांदनी, चाय टेबल पर रख दो, मैं सर्व कर दूंगा। प्रशांत ने बहुत सहजता से कहा, लेकिन चांदनी वहीं खड़ी विकास को अपनी छनछनी ओढ़नी में से एक टक देख रही थी। विकास उसे देख प्रशांत से बोला, लगता है सुन और बोल नहीं सकती, अभी तक यहाँ खड़ी हैं। विकास की बात सुनकर प्रशांत ने हंसकर कहा, चांदनी तुम जा सकती हो। उसकी बात सुनकर चांदनी वहां से चली गई। उसके जाने के बाद विकास ने पूछा, इसने इतना बड़ा घूंघट क्यों कर रखा है प्रशांत? आज के ज़माने में घूंघट कौन करता है? आ, तो प्रशांत कहने लगा, मिस्टर विकास आपकी बात सही है, लेकिन जब मेरी मम्मी इसे पहली बार यहाँ लेकर आई थी तभी इसने दो शर्त रखी थी। पहली, ये अपना घूंघट नहीं हटाएगी, दूसरी, ये मर्दों से बात नहीं करेगी। इमरजेंसी में काम करने वाली मिल नहीं रही थी और पहले वाली काम छोड़कर चली गई। पहले हमें भी थोड़ा अजीब लगता था, लेकिन जमाने को देखते हुए चांदनी बहुत जो विश्वास पात्र बन गई है। दो साल से भी एक बार भी इसने शिकायत का कोई मौका नहीं दिया। प्रशांत ने कहा तो विकास कहने लगा, वो तभी इसने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, खैर मुझे क्या लेना, विकास मन ही मन सोचने लगा। और कुछ देर बाद बातचीत करने के बाद विकास जाने लगा। तभी प्रशांत ने मुस्कुराकर कहा, पहली बार घर आए हो तो लंच करके ही जाने दूंगा, वरना सिया मेरी जान खा जाएगी। और मैनेजर साहब, लड़कियों को इतना भी हक मत दीजिए कि हाँ बाद में हमें पछताना पड़े, विकास ने गंभीरता से कहा।
तो विकास जो प्रशांत कहने लगा, आपके साथ जो हुआ है उसके बारे में मुझे सिया ने बताया, लेकिन एक लड़की एक जैसी नहीं होती हैं सब। विकास, मेरे ख्याल से तुम्हें भी अब अच्छी सी लड़की देखकर शादी कर लेनी चाहिए। प्रशांत विकास को समझाते हुए कहने लगा, नहीं तो मुझे तो प्यार और विकास कहने लगा, लड़की सबसे ही नफरत हो गई है, शादी तो बहुत दूर की बात है। दोनों बातें करते हुए नीचे आ रहे थे, तभी चांदनी को देखते ही विकास का ध्यान उसकी तरफ जाने लगा। विकास ने उससे नजरें हटाकर अपने कदम बढ़ाते हुए मन ही मन कहा, क्यों यहाँ आते ही दिल इतना बेचैन हो रहा है, जैसे यहाँ कोई जाना पहचाना एहसास जुड़ा हो। पंद्रह प्रशांत कहने लगा, पंद्रह तारीख को मिस्टर विकास सगाई है मेरी और सिया की, तुम्हें जरूर आना है। तो विकास कहने लगा, सॉरी प्रशांत जी, लेकिन मैं शादी में आ सकता हूँ, सगाई में मुश्किल है, क्योंकि फिर से अपनी बिखरी हुई जिंदगी को समेटने में लग रहा हूँ। विकास ने गंभीरता से मुस्कुरा कर कहा, तो और खुद को थोड़ा मुस्कुराने का मौका दोगे? प्रशांत कहने लगा, तभी तो जिंदगी को आसान बना पाओगे, बाकी तुम्हारी मर्जी। प्रशांत विकास को समझाते हुए कहकर उसकी बात सुनकर विकास ने अपने चेहरे पर जो एक झूठी मुस्कान लाकर कहा, कोई बात नहीं, तो मुस्कुराना भी पड़ता है जिंदगी में। विकास और प्रशांत बातें करते हुए बाहर गाड़ी तक आ गए। तभी छमछम की आवाज़ ने दोनों का ध्यान खींचा। विकास ने पलट कर देखा, सामने चांदनी दौड़ती हुई उन्हीं के पास आ रही थी। प्रशांत ने उसे आते देखा और पूछा, क्या हुआ चांदनी? चांदनी ने विकास की घड़ी उस पर ऊपर करके दिखाते हुए इशारा किया। तो विकास कहने लगा, वो लगता है मेरी घड़ी छूट गई। कहकर विकास ने अपने हाथ की कलाई देखी और उसके सामने जाकर हाथ आगे किया और कहने लगा, थैंक्स. कहकर उसने अपनी घड़ी पकड़ ली। लेकिन चांदनी न जाने किस सोच में गुम थी। पकड़ो उसकी मजबूत महसूस करके विकास ने तेज आवाज में कहा, अगर आपको यह घड़ी अच्छी लग रही है तो आप रख लीजिए। और यह कहकर आगे बढ़ गया। लेकिन चांदनी ने उसका हाथ पकड़ लिया और एक जाना पहचाना सा स्पर्श विकास को महसूस हुआ। जैसे ही हाथ की तरफ वह देखा, चांदनी हाथ में घड़ी थमाकर जाने लगी। विकास कुछ पल उसे देखता रहा और उसके जेहन में फिर से मूर्ति के ख्यालों ने अपना पहरा जमा लिया। गुस्से में आकर विकास ने घड़ी को जोर से जमीन पर पटक दिया और गाड़ी में बैठकर जाने लगा। प्रशांत कुछ पूछता तब तक विकास तेज गति से गाड़ी लेकर जा चुका था। घड़ी फूटने की आवाज़ से मूर्ति के कदम रुक गए। उसने पीछे मुड़कर देखा और झुककर टूटी हुई घड़ी के टुकड़े उठाने लगी। चांदनी जो प्रशांत जी कहने लगे, तुम डॉक्टर विकास को जानती हो क्या? प्रशांत ने सवाल किया तो चांदनी का ध्यान हट गया और हल्का सा कांच उसकी उंगली में चुभ गया। लेकिन चांदनी ने जल्दी से टूटी हुई घड़ी को मुट्ठी में भींचकर अंदर चली गई। मैं तभी मिस्टर प्रशांत सोचने लगे, मैं भी क्या सोचने लगा, चांदनी को इतने बड़े घूंघट में दो साल से मैं नहीं जान पाया तो वह कैसे पर, जो विकास को जान सकती है। प्रशांत सर झटक कर वहां से चला गया और किचन के दरवाजे की ओट में चांदनी सिसकती हुई घड़ी को सीने से लगाकर रोने लगी। आज भी इतने सालों बाद आपकी छवि मेरे मन में बसी हुई है डॉक्टर बाबू। आपके चेहरे का दर्द मुझे अंदर तक झकझोर रहा है। एकदम शांत रहने वाले डॉक्टर बाबू का इतना गुस्सा। बेशक मैं घूंघट में हूँ, लेकिन आपके चेहरे का हर दर्द बहुत गहराई से मैं देख सकती हूँ डॉक्टर बाबू। लेकिन क्या करूँ डॉक्टर बाबू, मैं और आप कभी एक नहीं हो सकते। आप गंगा की तरह निर्मल हैं और मैं तो वो गंदगी हूँ जो आपके जीवन में क, को भी जो कभी भी मैला नहीं कर सकती डॉक्टर साहब। मैं तो एक गंदगी हूँ, ना तो मैं आपके जीवन को मैला करने आऊँगी और ना ही मैं आपके जीवन को संवार सकती हूँ। कहती हुई चांदनी दीवार से चिपक कर सिसकने लगी। विकास अब दिन रात मेहनत करने लगा था। अब उसने अपने उसूल भी बदल दिए थे। अमीरों की डबल फीस और गरीबों का मुफ्त इलाज, जिसकी वजह से एक महीने के अंदर ही अस्पताल का हुलिया बदल गया। उसने अपने अस्पताल का नाम उम्मीद रखा, जिसे देखकर ही हर बेबस और लाचार मरीजों के चेहरे पर चमक आ जाए। देखा प्रशांत, सिया कहने लगी, मैंने कहा था ना विकास बहुत काबिल डॉक्टर है, और देखो अभी दो दिन पहले लोन पास हुआ है और विकास के अस्पताल का हुलिया ही बदल गया। तब प्रशांत कहने लगे, देखो मिस्टर मिस डॉक्टर सिया, ये मिस्टर प्रशांत तुम्हारे दोस्त हैं और तुम उन्हें मुझसे अच्छे से जानती हो। और सिया ने पूरे एक महीने की मेहनत की है विकास ने, और सिर्फ दो ही दिन की जो प्रशांत ने सिया से कहा, तो अब उसे सगाई का इनविटेशन दे आए। सिया पूछने लगी, बाक मुझे बाकी की शॉपिंग भी करनी है। सिया ने प्रशांत से कहा तो वे बोले हाँ हाँ चलो, कहकर दोनों अंदर जाने लगे। विकास के केबिन की तरफ एक लंबी सी मरीजों की लाइन लगी हुई थी। एक लाइन में हाई सोसाइटी के मरीज लगे हुए थे और उसी के पास एक और लाइन लगी थी जिसमें बूढ़े और बच्चे थे। कुछ गरीब औरतें भी लगी हुई थी। उन्हीं को देखने के लिए पांच डॉक्टर अलग से लगे हुए थे। कुछ बूढ़े और बच्चों के पास विकास खुद आकर जांच करके इलाज कर रहा था ताकि उन्हें चलकर जो त-, आने में तकलीफ ना हो। डॉक्टर विकास, तभी सिया ने आकर कहा और डॉक्टर प्रशांत बोले, हेलो मिस्टर डॉक्टर विकास, कैसे हैं आप? वो बोले, जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, और आज कैसे आप इधर का रास्ता भूल गए? तभी सिया कहने लगी, विक-, डॉक्टर विकास हम आपको इनवाइट करने के लिए आए हैं, अब कोई बहाना नहीं चलेगा क्योंकि मेरी सगाई है। विकास ने दवाई लिखते हुए कहा, देखा नहीं सिया मैं कितना बिजी हूँ और मैं तुम तो मुझे देख ही रही हो। सिया थोड़ी नाराज होते हुए बोली, तो मैं क्या समझूं, क्या तुम अपने दोस्तों के लिए थोड़ा भी टाइम नहीं निकाल सकते?
तो डॉक्टर विकास बोले, ठीक है, मैं कुछ ही मिनट आ पाऊंगा। तो सिया बोली, ठीक है। तभी डॉक्टर विकास ने प्रशांत की तरफ देखा और कहा, तभी लेकर आए हो सिया को, क्योंकि ये लड़की किसी से भी अपनी बात मनवा सकती है। प्रशांत मुस्कुरा कर कहने लगा। उसकी बात सुनकर विकास के गंभीर चेहरे पर हल्की सी मुस्कान आई थी और उस दोनों जो आपस में बात करने लगे। उसके बाद बाय बाय बोलकर वो लोग चले गए। विकास अगले पेशेंट के पास गया। एक दो साल की बच्ची जो अकेली बैठी रो रही थी। विकास ने उसे गोद में लेकर चुप कराना चाहा, लेकिन वह उसकी गोद से छूटते और तेज तेज रोने लगी। विकास कहने लगा, अरे कोई बताएगा ये बच्ची किसके साथ आई है? तभी एक घूंघट वाली औरत ने आकर झट से उसे गोद में ले लिया। विकास ने उसे गुस्से में कहा, आप इतनी लापरवाह कैसे हो सकती हैं? बीमार बच्ची को कहीं भी अकेला छोड़कर चली जाएंगी? इस उस औरत ने घूंघट में से सर हिला दिया। तभी उसे चांदनी का ख्याल आया। आप प्रशांत के घर में काम करने वाली चांदनी हो ना? विकास ने कहा तो वह बोली, उसने जो हाँ में सिर हिला दिया। विकास उसे घूरता हुआ बच्चों के इलाज में लग गया। देखिए, आपको इस बच्ची की परेशानियां बतानी ही होंगी, तभी मैं ठीक से इलाज कर पाऊंगा। विकास ने बच्ची की आंखें देखकर पूछा। तभी चांदनी ने एक औरत के पास जाकर कुछ कहा और वह विकास के नज़दीक आकर बोली, दो दिन से इसे दस्त और उल्टियां हो रही हैं। तभी विकास कहने लगे, पता नहीं आजकल के माता पिता इतने लापरवाह क्यों रहते हैं। देखिए आप ठीक है ना, हो ठीक होने तक काम से छुट्टी लेकर बच्ची को समय पर दवाई दें। विकास ने सख्त लहजे में कहा। लेकिन विकास ने जैसे ही बच्ची को इंजेक्शन लगाया, चांदनी की आंखों से दो मोटे मोटे आंसू विकास के हाथ पर गिर पड़े। बच्चे की तकलीफ में जो दर्द ज़्यादा ही एक माँ को होता है, और यह बात समझने में मुझे बहुत देर लग गई। विकास इन शब्दों का गहरा दर्द उसके चेहरे पर उभर आया था, क्योंकि बच्चे को इंजेक्शन लगाया जा रहा है इसलिए उसकी माँ को ज़्यादा दर्द हो रहा है, तो मेरी माँ को मेरे लिए कितना दर्द हुआ होगा। यही सोचकर विकास की जो अपनी माँ का ध्यान। तभी कुछ मरीज आपस में कानाफूसी करने लगे। डॉक्टर साहब के मम्मी पापा ने कुछ दिन पहले ही खुदकुशी कर ली थी, क्योंकि ये किसी लड़की के चक्कर में इतने बेवड़े बन गए कि किसी चीज़ का ध्यान ही नहीं रखते थे। काबिल डॉक्टर होने के बावजूद भी लापरवाही का धब्बा लगने की शर्मिंदगी की वजह से इनके माता पिता ने वह कदम उठाया। मूर्ति जो चांदनी के रूप में थी, उसके कानों में जब यह शब्द पड़े तो वह एकदम चौंक गई। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे और वह एकटक विकास के चेहरे के भावों को देखने लगी। उसका मन हुआ कि वह अपना घूंघट उठाकर उसके गले लग जाए और उसके हाथों में जो इतनी जान नहीं थी, वह पीछे हट गई। उसके हाथों से बच्ची छूटने लगी। उसे पहले विकास ने जल्दी से थाम लिया और चांदनी को बेंच पर बैठाकर कहा, आप ठीक तो हैं? क्योंकि यह सुनकर तो चांदनी को जो चक्कर आने लगे थे। तभी बच्ची को विकास कहने लगा, अभी बच्ची को लग, चोट लग जाती, रुकिए मैं अभी प्रशांत को कॉल करता हूँ। कहकर जैसे विकास ने मोबाइल निकाला, चांदनी ने उसका हाथ पकड़कर रोक दिया। उसके स्पर्श से एक बार फिर विकास के जहन में मूर्ति की पुरानी यादें दौड़ गईं। उसने मूर्ति का हाथ झटक कर गुस्से में कहा, आप प्लीज़ मुझे टच मत किया करिए, और अगर इन्हें संभाल नहीं सकते हो, इतने बच्चों को तो पैदा क्यों करते हो? तीखे शब्दों ने विकास ने जो कहा और आगे बढ़ गया। लेकिन मूर्ति जैसे उठकर जाने लगी, उसकी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा और वह अंधेरा गहरा होता गया और वह बेहोश होकर वहीं गिर गई। एक नर्स ने तेज आवाज में कहा, अरे ये तो बेहोश हो गई, आप सब लोग दूर हटिए, इन्हें हवा लगने दीजिए। उसकी आवाज़ सुनकर विकास के कदम एकदम रुक गए और ये वह सोचने लगा, मेरा मन इतना बेचैन क्यों हो रहा है? उसने पलट कर देखा, लोगों को जो घेरा बनाकर वहां पर खड़े थे। वार्ड बॉय ने नर्स से कहा, अरे इनका घूंघट हटाओगे तभी तो इन्हें हवा लगेगी। नर्स ने अपने सर पर थपकी मारकर कहा, अरे यह बात मेरे दिमाग में क्यों नहीं आई? और जैसे ही उसने उसका चांदनी का घूंघट हटाकर पानी के छींटे मारने लगी, वैसे ही विकास भीड़ को चीरता हुआ आकर बोला, क्या हुआ? आप लोगों ने इतनी भीड़ क्यों लगा रखी है? यह अस्पताल है, कोई कबाड़ खाना नहीं जो कहीं भी भीड़ लगाकर खड़े हो जाते हो। उसका ध्यान अभी जो मूर्ति की तरफ नहीं गया था। लोगों को वहां से हटाकर उसकी नजरें जैसे ही मूर्ति पर पड़ी, उसके चेहरे पर कई भाव आने लगे। वह उससे नजरें हटाकर पीठ देकर खड़ा हो गया। नहीं नहीं, मेरी आंखों को कोई बहम हुआ है, यह औरत मूर्ति नहीं हो सकती। और मन ही मन सोचकर उसने अपना सर पकड़ लिया। तभी नर्स कहने लगी, डॉक्टर साहब इनका बीपी बहुत कम हो गया है, इन्हें इंजेक्शन देना होगा। नर्स ने विकास के पास आकर कहा तो विकास कहने लगा, तुम तैयार करो, मैं अभी लगाता हूँ। कहकर विकास फिर मूर्ति के नज़दीक गया। कभी बच्ची को और कभी मूर्ति को हैरानी से देखने लगा। उसकी आंखों में दर्द और गुस्सा उभरने लगा। किसी तरफ खुद पर कंट्रोल करके वह मुट्ठी उसने भींच ली। वार्ड बॉय और उसे जैसे ही उठाने लगा, विकास ने उसे रोक दिया और खुद मूर्ति को गोद में उठाकर बेड पर लिटा दिया। इंजेक्शन देकर एक नज़र मूर्ति ने मूर्ति को देखकर नर्स ने कुछ बोलकर वहां से चला गया। अपने केबिन में आकर गुस्से में सारा सामान को जो दीवार पर फेंकने लगा। बाहर खड़े कुछ कर्मचारी दौड़कर उनके पास गए और कुछ कहना चाहा, लेकिन विकास ने हाथ के इशारे से उन्हें वहीं रोक दिया। उसके कानों में अब भी बच्ची की किलकारी गूंज रही थी। क्या मूर्ति, क्यों तुमने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा क्यों किया मूर्ति? अगर तुम्हें मुझसे प्यार नहीं था तो क्यों मेरे दिल के साथ खेलती रही? कितनी शिद्दत से मैंने तुम्हें चाहा और तुमने उसका ये सिला दिया। मैं तुमसे नफरत करता हूँ मूर्ति, और बहुत बड़ी गलती की है तुमने मेरे सामने आकर। विकास ने अपने आंसू पोंछे और चेहरे पर गुस्सा और दुख साफ झलक रहा था।
और वह फिर दोबारा मूर्ति की तरफ गया। खाली बेड को देखकर उसने चारों तरफ नजरे नजरें दौड़ाई। अभी जो घूंघट वाली औरत बेहोश हुई थी वह कहाँ चली गई? तभी विकास ने नर्स से पूछा तो नर्स कहने लगी, सर वो तो अभी कुछ देर पहले अपनी बच्ची को लेकर चली गई। नर्स ने कहा। उसकी बात सुनकर विकास तेज कदमों से सीढ़ियों की तरफ दौड़ा, लेकिन उसे वहां कहीं भी कोई भी दिखाई नहीं दिया। कहीं डॉक्टर बाबू ने हमारा चेहरा तो नहीं देख लिया, जाती हुई जो मूर्ति अपने मन में सोच रही थी। हे भगवान, मुझे भी यहीं चक्कर आने थे, लेकिन मुझे होश आया तब तो वो वहाँ नहीं थे, लेकिन वो मेरी वजह से इतने बर्बाद भी तो हो गए हैं। उसकी सबसे बड़ी दौलत उनके माता पिता मेरी वजह से। वह मनी मन सोच रही थी और रोती हुई जा रही थी। मैंने तो डॉक्टर बाबू को कहीं का नहीं छोड़ा, मैं किस मुंह से उनका सामना करूंगी। बच्ची को गोद में ले तपती धूप में पैदल चलती हुई जो मूर्ति बहुत परेशान थी और चली जा रही थी। विकास अब मूर्ति और उस बच्ची के बारे में सोचता हुआ इधर उधर बेचैनी से टहल रहा था। तभी एक नर्स उसके केबिन में आकर बोली, डॉक्टर एक ऑपरेशन में कुछ कॉम्प्लिकेशन आ रही है, डॉक्टर माथुर ने आपको बुलाया, तुम चलो। विकास कहने लगा, मैं आता हूँ। विकास ने कहा तो नर्स वहां से चली गई। उसके जाते ही उसने दीवार पर अपना हाथ मारते हुए कहा, मेरा दिमाग तो उस धोखेबाज मूर्ति ने खराब कर रखा है, ऑपरेशन कैसे कर पाऊंगा? नहीं नहीं, ये पोजीशन मैंने बहुत मेहनत के बाद फिर से प्राप्त की है। अब ये विकास किसी लड़की के लिए अपना करियर बर्बाद नहीं होने देगा। विकास, तुझे शांत होकर पूरा ध्यान मरीजों पर लगाना है। उसके मन के अंदर अंतर्द्वंद चल रहा था। उसने आंखें बंद करके फांसी पर लटके अपने मम्मी पापा को याद किया और खुद में जोश भर के ऑपरेशन करने के लिए थिएटर की तरफ बढ़ गया। अगले दिन सिया और प्रशांत की जो रिंग सेरेमनी थी, प्रशांत ने विकास को फोन करके सगाई में आने के लिए कहा ताकि इसी बहाने उसका थोड़ा मन जो शांत हो जाएगा, अच्छा महसूस करेगा। इन दिनों विकास को न सोने का पता था और न जागने का। वह बस पूरी शिद्दत से अपने आत्मविश्वास को वापस पाने में लगा हुआ था। वह बात सिया और प्रशांत अच्छे से समझते थे, लेकिन मूर्ति का अचानक सामने आना उसे फिर से डगमगा गया था। क्या करूं, वह सिया की सेरेमनी में मूर्ति भी तो जरूर होगी, उसे देखकर क्यों मुझे दोबारा देखने की तलब लग रही है, विकास अपने मन में कहने लगा, जबकि मैं तो उससे नफरत करना चाहता हूँ, फिर क्यों उसका चेहरा मेरे दिमाग को हिला कर रख रहा है, क्यों क्यों वह चिल्लाने लगा। लेकिन मुझे जानना है उसने मुझे मेरे साथ धोखा क्यों किया, उसकी वजह से मैंने अपने मम्मी पापा को खोया है। इसी उधेड़ बुन में विकास ने सगाई में जाने का फैसला लिया और सीधा प्रशांत के बंगले पर पहुंच गया। वहां सब कुछ शांत था क्योंकि सब लोग प्रोग्राम के लिए फाइव स्टार होटल में गए हुए थे। उसने मोबाइल निकालकर जैसे ही प्रशांत का नंबर डायल किया, सामने घूंघट में चांदनी पौधों में पानी डालती हुई दिखाई दी। वह कुछ पल सोचकर मोबाइल को जेब में डालकर गाड़ी में बैठे ही उसे घूरता रहा, लेकिन जब वह अंदर चली गई तब वह अपने आप को रोकने में नाकामयाब रहा और गाड़ी से बाहर आकर सीधा बंगले में चला गया। प्रशांत के बंगले में बाकी सब तो सेरेमनी के लिए निकल चुके थे। बंगले की देखभाल और साफ सफाई की जिम्मेदारी चांदनी के लिए छोड़ गए थे, इसलिए वह घर पर ही रुक गई थी।
विकास जब अंदर आया तो चांदनी हाल के पर्दे बदल रही थी। कदमों की आहट सुनकर उसने पलट कर देखा। घूंघट से ठीक से चेहरा न देख पाने की वजह से हल्का सा ऊपर उठाकर देखने लगी। विकास हाथों को समेटे उसे ही घूर रहा था। अचानक उसे अपने सामने देखकर मूर्ति एकदम चौंक गई। उसने मुंह फेर लिया और बिना कोई प्रतिक्रिया के पर्दे लगाने में खुद को जानबूझकर व्यस्त कर लिया, लेकिन उसके हाथ एकदम कांप रहे थे। ध्यान ना होने की वजह से टेबल डगमगाने लगी और जैसे ही गिरने को हुई तो विकास ने उसे थाम लिया और अचानक होने की वजह से उसका घूंघट हट गया। विकास उसे घूरता हुआ उसके पास खड़ा होकर कहने लगा, काम करते करते आपके हाथ ऐसे ही कांपते हैं, आज या आज ही हो रहा है। उसकी बात सुनकर मूर्ति वहां से जाने लगी, लेकिन विकास ने उसका हाथ पकड़ लिया और कहा, ये क्या कर रहे हैं आप? मूर्ति ने बिना पलटे ही जो कहा तो वह कहने लगा, ओ सॉरी चांदनी जी, नहीं नहीं सिर्फ मूर्ति जी। आ, विकास ने उसके कान के नज़दीक आकर कहा, उसका असली नाम यही है ना? भूल गया था कि आपके हाथ पकड़ने का हक तो मुझे आपने कभी दिया ही नहीं। मैं तो बेमतलब ही तुम्हारे ख्वाब सजाए हुए बैठा था किसी पागल की तरह। विकास आगे बोलता कि मूर्ति ने उसके मुंह को अपने हाथों से बंद कर दिया। आप खुद को दोष मत दीजिए डॉक्टर बाबू, मूर्ति ने विकास की आंखों में देखकर कहा। उसकी बात सुनकर विकास ने वहां रखे फूलदान को जोर से फर्श पर पटक कर कहा, फिर किसको दोष दूं, आप ही बता दो। कहकर विकास ने खामोश नजरों से मूर्ति को देखा। उसकी आंखों में मानो आंसुओं की जगह दर्द की धारा फूट चुकी थी। उसने मूर्ति का हाथ झटक दिया और मुंह फेर लिया। तुम जाने से पहले सिर्फ एक बार मुझे अपनी परेशानी बता सकती थी, मुझे ये कहकर भी तो जा सकती थी कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती। मैं चुपचाप तुम्हारी जिंदगी से चला जाता, अपने माँ बाप को खुदकुशी करने पर मजबूर तो नहीं करता। उनका सपना था मुझे दुनिया का फेमस डॉक्टर बनने बनते हुए देखना, लेकिन तुम्हारी वजह से, सिर्फ तुम्हारे कारण मैंने उन्हें खोया है। और मूर्ति अपने आंसुओं को पूछते हुए कहने लगी, अब किसी डॉक्टर विकास कहने लगे, मूर्ति अब किसी पर विश्वास करने का मन नहीं करता। मूर्ति तुमने मेरे तुमने जो जरा से स्पर्श से तुम्हारे होने का एहसास मुझे करा दिया। तुमने सोचा है कि घूंघट में मैं तुम्हें पहचान नहीं सकूंगा। यह सब शर्त तुमने मेरी वजह से ही रखी थी ना। तो आपने विकास बिना नजरें मिलाए मूर्ति से बोले जा रहा था और फिर निराशाजनक बातों से मूर्ति अंदर ही अंदर टूटती जा रही थी। तभी विकास के फोन पर सिया का कॉल आने लगा, लेकिन उसने उठाकर सीधा जवाब देकर कहा, सॉरी सिया, एक इमरजेंसी केस में फंस गया हूँ, इसलिए आज नहीं आ पाऊंगा, लेकिन शादी में जरूर आऊंगा। कहकर उसने बिना सिया की बात को सुने कॉल काट दिया और एक नज़र मूर्ति को देखकर फिर कहा, आपकी आने वाली लाइफ के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं और आशा करता हूँ मेरे जितना बड़ा धोखा आप अपने पति और बेटी के साथ नहीं करेंगी, वह मूर्ति से कहने लगा और कहकर विकास वहां से चला गया। जैसे ही वह मूर्ति से दूर जा रहा था, वैसे वैसे खुद को मजबूत रखने वाली मूर्ति टूटकर बिखर रही थी और सोफे पर निढाल सी गिर गई। यही तो था मेरे पास जीने का एक जरिया, डॉक्टर बाबू, जिसने अब तक मुझे हिम्मत दे रखी थी। आपका प्रेम आज वो भी मुझसे छिन गया। लेकिन कोई ना डॉक्टर बाबू, आपकी नफरत को भी मैं जीने का जरिया बना लूंगी, पर मेरी मनहूसियत आप पर कभी नहीं पड़ने दूंगी। विकास गाड़ी में बैठा और एक सुनसान रास्ते पर जाकर उसने गाड़ी रोक दी। उसके जहन में पहली बार मूर्ति की बेबस नजरें घूम रही थी। वह चाहकर भी उन्हें निकाल नहीं पा रहा था। बाहर आकर जोर से गाड़ी के दरवाजे को बंद करके चीख पड़ा, मैं मूर्ति तुमसे नफरत करता हूँ। जितना उसमें दम था उतनी ही तेज आवाज में वह यही सब दोहरा रहा था कि मूर्ति मैं तुमसे नफरत करता हूँ। और कुछ पलों बाद वह निढाल सा घुटनों के बल जमीन पर बैठ गया। पता नहीं क्यों ये चैन मेरे दिल से निकल क्यों नहीं पा रहा, यह दर्द मेरे दिल में क्यों बसा हुआ है। मूर्ति तुम्हारा चेहरा मुझे हर जगह क्यों दिखाई देता है, मैं चाहकर भी तुम्हें क्यों नहीं भूल पा रहा। इतने सालों बाद तुम बच्ची की माँ के रूप में मेरे सामने हो, फिर भी मैं स्वीकार नहीं कर पा रहा हूँ। क्यों मेरा दिल तुम्हारी आंखों को, फरेबी आंखों को जो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है, क्यों तुम्हारे धोखे को मेरा दिल नहीं मान रहा है। आज भी तुम में वही मासूमियत झलकती है। क्यों मूर्ति, क्यों भगवान, क्यों आपने सब कुछ देकर भी मूर्ति को मेरी लकीरों में नहीं लिखा। सब कुछ खोने के बाद भी उसे पाने की चाह क्यों रह गई मेरे दिल में। डॉक्टर विकास कहने लगा, भगवान अब मैं थक चुका हूँ, मैं इस नीरस जिंदगी से नहीं, मुझे अब अपनी जिंदगी को मासूम और बेबस लोगों के लिए समर्पित करना है। यही मेरे मम्मी पापा का सपना था। क्या पता यह सब देखकर वो मुझे माफ़ कर दें। और खुद के मन में सवालों में जो उसका अंतर्मन उलझा हुआ था, इस तरह अपने लिए वह हिम्मत जुटाने लगा और बोला, मैं खुद और नहीं भाग सकता अपने आप से, और मुझे मूर्ति की आंखों में दिखने वाली बेबसी का राज जानना ही होगा, क्योंकि वो खुद कभी अपने बारे में कुछ नहीं बोलती और ना ही वो मुझे बताएगी। सोचकर विकास गाड़ी में बैठा और अस्पताल की तरफ गाड़ी मोड़ दी। एक घर में से किसी बच्चे की तेज तेज आवाज उसके कानों को चीर रही थी। दो कमरों के छोटे से घर में एक अधेड़ आदमी खाट पर सोया हुआ था। नीचे फटी सी चादर पर दो साल की बच्ची गला फाड़ फाड़ कर रोई जा रही थी। उसी खाट के पास कई देसी दारू की खाली बोतल बिखरी हुई थी। मूर्ति जल्दी से अंदर आई और बच्ची को गोद में लेकर सीने से लगा लिया। दूध गर्म करके पहले बच्ची को पिलाया, फिर उसके शांत होने पर सारे सामान को समेटकर बाहर वाली जो कचरा फेंकने वाली जगह पर फेंक कर आई। जैसे ही वह खाना बनाने लगी, वह अधेड़ आदमी बड़बड़ाता हुआ उठा और कहने लगा, आ गई अपना मुंह काला करवा कर, ला जल्दी से कुछ रुपए दे। मूर्ति ने बिना उसे एक नज़र देखे सौ रुपए का नोट निकाल कर दे दिया और कहने लगा, आज तेरी तबीयत तो ठीक है ना, या बिना मार खाए पैसे दे दिए हैं, क्या बात है। उस आदमी ने मूर्ति को देखकर कहा, जब अपनी किस्मत ही नहीं बदल पाई तो लड़कर तो अपना आ, आपको मैं क्या दोष दे सकती हूँ? मूर्ति ने गहरी सोच में डूबे हुए जवाब दिया, जब मेरी किस्मत में ही यह सब लिखा है तो इसमें मैं क्या कर सकती हूँ? तो उसने जो सौ रुपये देकर उसका जो आदमी था वह बाहर चला गया। उसके जाने के बाद मूर्ति ने आटे वाले बर्तन को झाँक कर देखा तो वह खाली हो चुका था। फिर उसने चावल का डब्बा देखा, उसमें भी मात्र दो या तीन ही दाने थे। दाल के डिब्बे में भी वह खत्म हो चुकी थी। अभी सैलरी आने में पूरे पच्चीस दिन थे, क्योंकि वह सौ रुपये भी प्रशांत की माँ ने जबरदस्ती उसके हाथ में थमा दिए थे, वरना मूर्ति सैलरी के अलावा एक रुपया भी खैरात में नहीं ले सकती थी। उसने मटके से पेट भरकर पानी पिया और बच्ची के पास जाकर लेट गई और विकास के बारे में सोचने लगी। इतने सालों में एक दिन भी ऐसा नहीं जाता था जब वह विकास को याद नहीं करती थी। उसके रोम रोम में आज भी विकास इस कदर बस चुका था कि उसकी यादों के सहारे ही वह जी उठती थी। आपको बता कर ही तो आना चाहती थी विकास बाबू। और मूर्ति अपने अतीत के बारे में सोचने लगी। उस दिन जो फूलों की टोकरी लेकर उस पर जो रघु की नज़र जैसे ही पड़ी मूर्ति पर, तो एक गंदी सी मुस्कान उसके चेहरे पर तैर गई। वह अकेली खड़ी मूर्ति के कमरे में आया और कहने लगा, तू प्यारे लाल की छोरी है ना? तो मूर्ति कहने लगी, हाँ, आप मेरे बाबा को कैसे जानते हो? मूर्ति ने इसके शब्द सुनकर कहा, तो वह रघु कहने लगे, ताहरे बाबा मारे पास ही काम करते हैं, ताहरे को ढूंढ कर थक चुके हैं, हर दिन उनका थारे को ढूंढने में ही गुजरता है। कह रहा था कि उसके विधवा होने के बाद कबीले ने उसका नाता तो करवा दिया, लेकिन उन्होंने उसके साथ बहुत जुर्म किए हैं। रघु की बात सुनकर मूर्ति रोती हुई बोली, आप मुझे मेरे बाबा के पास लेकर चलिए ना, मुझे भी उनकी बहुत याद आ रही है। रघु ने थोड़ा मासूम चेहरा बनाकर कहा, लेकिन यहाँ तो शादी है, कैसे? तब वह मूर्ति कहने लगी, उसकी फिक्र ना करो, सबके सोने के बाद मैं दरवाजे के पास आपको मिल जाऊंगी, लेकिन प्लीज आप मुझे लेने जरूर आना। मूर्ति ने कहा तो रघु बोला, ठीक है, मैं जरूर आऊंगा, तुम तैयार रहना। कहकर रघु वहां से चला गया। तभी तेज दरवाजा खटखटाने की आवाज से मोहिनी अपने अतीत से बाहर आई और उसने जैसे ही दरवाजा खोला, वही अधेड़ आदमी शराब के नशे में लड़खड़ाता हुआ खड़ा था। इतना समय क्यों लगा दिया दरवाजा खोलने में? वह मूर्ति से बोला और उसने मूर्ति को धक्का दे दिया और अंदर आकर खाट पर बैठ गया और बोला, जल्दी से खाना लगा दे अब। खाट पर बैठकर वह गुस्से में मूर्ति के सामने खड़े होकर कहने लगा। तो मूर्ति कहने लगी, रुपए तो आपको दे दिए, खाना कहाँ से पकाती मैं, इतना ही कमा पाती हूँ जिससे या तो आपकी दारू आ जाती या एक समय का भोजन। मूर्ति के शब्द सुनकर वह गुस्से में उसकी बेलन उठाकर जो उसकी तरफ फेंका, जो उसके ललाट पर लगा, जिसमें से खून बहने लगा। मुझे नहीं पता, इतना सुंदर शरीर है तेरा, किसी के भी पास सोकर कमा सकती है, समझी? क्योंकि रघु ने तारे बहुत सारे रुपए लिए हैं हमारे बापू से। उस आदमी ने कहा, मैं नहीं जानती।
मूर्ति कहने लगी, उस रघु को जिसने आपने रुपए दिए हैं, सिर्फ इस बच्ची के लिए मैं आपसे मार खाती हूँ, क्योंकि आपको तो शराब के सिवा कुछ दिखाई नहीं देता और इस मासूम को ये दुनिया अकेले कभी जीने नहीं देगी, समझे आप? मूर्ति ने थोड़े सख्त लहजे में कहा, पता नहीं मेरे बापू ने। वह आदमी कहने लगा, तुझ में ऐसा क्या देखा जो इतने रुपए देकर मेरे पल्ले बांध दिया? और बड़बड़ाते हुए उस आदमी को नींद आ गई। एक महीने में ही विकास का अस्पताल देश के टॉप हॉस्पिटलों में गिना जाने लगा। हर मैगजीन में, हर न्यूज़ में उसके हॉस्पिटल की खबरें छपने लगी। हर लड़की का ख्वाब बन चुका था डॉक्टर विकास। उसकी एक झलक के लिए लोग दीवाने होने लगे थे। उसकी पॉपुलैरिटी सेलिब्रिटी से कम नहीं थी, क्योंकि वह गरीब और मासूमों का मसीहा जो बन चुका था। उस शहर में कोई बच्चा या बूढ़ा सिर्फ पैसों की कमी के लिए इलाज से वंचित नहीं रह सकता था। उसने एक एम्बुलेंस कच्ची बस्तियों में परमानेंट लगा दी थी, जो हमेशा उनकी छोटी सी बीमारी के लिए भी हमेशा तैयार रहती थी। लेकिन कहते हैं ना, जैसे जैसे हमारी ऊंचाई बढ़ती है तो वैसे ही हमारे दुश्मनों की लिस्ट भी बढ़ती जाती है। अब तक केवल पर्चियां काटनों के काटने के लाखों रुपए कमाने वाले अस्पतालों के काउंटर अब खाली रहने लगे थे, क्योंकि वही भीड़ विकास की उम्मीद अस्पताल में बढ़ गई थी। दिन भर मीनार की तरह मजबूत रहने वाला फे, फेमस डॉक्टर शाम ढलते ढलते मूर्ति की याद में निराश और निढाल सा हो जाता था। एक दिन वह स्विमिंग पूल के पास बैठा था और आंखें बंद करके मूर्ति को अपने नज़दीक बैठा महसूस करने की कोशिश कर रहा था और कह रहा था कि मैं कितना बड़ा आदमी बन जाऊं मूर्ति, लेकिन तुम्हारे लिए मेरा दिल आज भी खाली है। अगले दिन सिया और प्रशांत की शादी थी, लेकिन जैसे ही विकास की गाड़ी रुकी, मीडिया वालों ने उसे घेर लिया। उसके सवालों से छूटकर वह जैसे ही होटल में शादी के प्रोग्राम में पहुंचा, उसकी नजरें बस चांदनी को ढूंढ रही थी। सिया के हाथों में बुके थमाकर विकास ने मुस्कुराकर कहा, आने वाले जीवन में दोनों का साथ ऐसा ही बना रहे। हाँ विकास, सिया ने मुस्कुराकर कहा, लेकिन तुम्हारे जीवन का सूनापन कब चहकेगा? प्रशांत कहने लगा। तो डॉक्टर विकास कहने लगे, शायद कभी नहीं। और विकास ने खाली नजरों से जो वहाँ एक बेहद खूबसूरत लड़की ने विकास के सामने आकर हाथ बढ़ाकर कहा। विकास ने हैरानी से सिया को देखा तो वह सिया कहने लगी, कौन है ये? सिया से पूछने लगा, इनका परिचय? वह बस मुस्कुरा दी। तब वह लड़की कहने लगी, शायद आपने मुझे पहचाना नहीं विकास। उस लड़की ने प्यारी सी मुस्कान के साथ कहा। विकास ने प्रशांत को देखकर हाँ में गर्दन हिला दी। तो वह चौंकी और बोला, कुछ याद आया? उसने विकास को एकटक देखते हुए कहा। तो विकास कह रहा, अच्छा चिंकी, क्लास कॉलेज क्लासमेट, जो विकास ने गहराई से सोचते हुए कहा। तो वह चिंकी कहने लगी, यस, मतलब कुछ कुछ याद जेहन में हूँ तुम्हारे। चिंकी ने मुस्कुरा कर कहा, नहीं, बस कुछ धुंधली सी हो चुकी यादों में हो। विकास ने बेमन से कहा और वहां से चला गया। आज भी इसमें कितना एटीट्यूड है, यह लड़कियों से हमेशा ही ऐसी दूरी बनाकर रहता है सिया भाभी। चिंकी ने विकास को जाते हुए देखकर कहा। तो सिया कहने लगी, नहीं चिंकी, इनकी लाइफ में, में भी कोई आई थी जिसने ये, जिनसे ये बेहद मोहब्बत करने लगे थे और उसने धोखे के सिवा कुछ नहीं दिया। सिया ने परेशान नजरों से विकास को देखकर कहा। तो मैंने जहां तक इनके बारे में पढ़ा है, चिंकी कहने लगी, इनकी लाइफ में कोई लड़की नहीं है। चिंकी ने हैरानी से कहा। तो सिया कहने लगी, हाँ वो पहले थी, अब नहीं है। सिया ने कहा, तो मतलब मैं अपनी किस्मत इनके साथ आजमा सकती हूँ। चिंकी ने हंसते हुए कहा। प्रशांत के घर का एक नौकर जो उनके तोहफों को समेट रहा था, विकास उसके पास जाकर बोला, क्या आप बता सकते हैं चांदनी कहाँ है? क्या आज वो घर की जिम्मेदारी संभाल रही है? तब वह नौकर कहने लगा, अरे बाबूजी, वो तो बहुत पहले ही काम छोड़कर चली गई। उस नौकर ने मुस्कुरा कर कहा। तो विकास कहने लगा, काम छोड़कर चली गई, कमाल है विकास, तो तू हर पल उसके बारे में सोचता रहता और वो तुझसे दूर भागने लगी है। पर मैं उसे भूल नहीं सकता, नफरत तो कर सकता हूँ, विकास ने गुस्से में अपने मन में कहा और हा, हाथ के लिए जो कोल्ड ड्रिंक के गिलास को भींच कर फोड़ दिया, जिससे उसके हाथ में खून बहने लगा, जिसे देखकर चिंकी उसके पास आई, लेकिन विकास ने उसे दूर से ही रोक दिया और बिना कुछ खाए वहां से जो निकल गया। विकास ने दोबारा मूर्ति का पता लगाने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं की थी और उसे अपने मन से निकालने के लिए चिंकी को जॉब का ऑफर दे दिया था। चिंकी को और क्या चाहिए था? विकास की असिस्टेंट डॉक्टर की जॉब पाकर चिंकी की खुशी का ठिकाना नहीं था। वह साये की तरह हमेशा विकास का ध्यान रखने लगी, लेकिन विकास जब भी मूर्ति को भूलकर उससे बातचीत करना चाहता, उसका मंदर मन जो अंदर से उसे कचौटने लगता था, मानो वह बहुत बड़ी गलती करने जा रहा हो। और इसी तरह एक दिन विकास किसी प्रोफेशनल प्रोग्राम में थोड़ी ज़्यादा उसने ड्रिंक ले ली थी, जिसकी वजह से चिंकी ने उसे मूर्ति का चेहरा नजर आने लगा। वह नशे की हालत में उसका हाथ पकड़कर उसे अपने नज़दीक खींचने लगा। चिंकी को और क्या चाहिए था, वह भी हल्के से नशे में उसके गालों को छूने लगी। तभी फ्लैश लाइट उसके ऊपर चमकने लगी और एक रोमांटिक सा सॉन्ग प्ले हो गया। उनका डांस दोनों करने लगे। उनका डांस इतना रोमांटिक था कि सबकी नज़रें कुछ पल के लिए फेमस डॉक्टर विकास और उसकी असिस्टेंट चिंकी पर ही जमकर रह गई। पार्टी से में आई हर लड़की विकास की जो स्मार्टनेस की दीवानी पहले से ही थी। वहाँ मौजूद कुछ पत्रकारों को भी एक मसालेदार न्यूज मिल गई थी, लेकिन डांस करते हुए चिंकी जैसे ही विकास के किस करने के लिए गई, विकास ने उसे झटके से खुद से दूर कर दिया और कहा, I am sorry Chinki. विकास नशे में लड़खड़ाता हुआ अपना सर पकड़ते हुए बोला कि ठीक है ठीक है, ऐसा कुछ नहीं, और वह बड़बड़ाने लगा। तभी विकास ने उसके हाथों को हटाते हुए कहा और बाहर चला गया। चिंकी भी उसके पीछे पीछे चली गई। विकास गाड़ी में जैसे ही बैठा, चिंकी भी जल्दी से उसकी पास वाली सीट पर आकर बैठ गई। तभी विकास ने कहा, प्लीज़ चिंकी, तुम अपनी गाड़ी से आ जाओ, मुझे अकेला छोड़ दो। विकास ने बिना उसकी तरफ एक नज़र भी देखे हुए कहा। तो चिंकी कहने लगी, नहीं विकास, मैं तुम्हें ऐसी हालत में कैसे अकेला छोड़ सकती हूँ, तुम इस सीट पर आ जाओ, मैं गाड़ी चलाती हूँ। चिंकी ने जैसे ही कहा तो विकास भड़कते हुए बोला, प्लीज़ यार, मुझे इतना इरिटेट मत करो और अब मुझे अकेला छोड़ दो, मैंने कहा ना मैं चला जाऊंगा। उसके गुस्से को देखकर चिंकी ने उतरते हुए कहा, ठीक है विकास, लेकिन प्लीज़ मेंशन में पहुंचते ही मुझे कॉल कर देना। वह बोला, हाँ हाँ ठीक है, अब जल्दी मुझे जाने दो। और वह जो चिंकी पर झल्लाते हुए चला गया। अगली सुबह मोबाइल की घंटी विकास की नींद टूटी, लेकिन सर दर्द से फटा जा रहा था। उसने कॉल रिसीव करके कहा, good morning Sunny. Good morning के बच्चे, सन्नी ने कहा, रात को क्या नया कांड कर दिया तूने, जरा न्यूज़ चैनल ऑन करके देख। सन्नी ने परेशान होकर फोन रिसीव करते हुए कहा। तो विकास कहने लगा, तेरा मतलब क्या है? तो वह बोला, पहले टीवी ऑन कर और सब तेरी समझ में आ जाएगा। कहकर सन्नी ने फ़ोन काट दिया। तभी उसने फ़ोन कट करके रघु को आवाज़ दी, जो रघु उसका नौकर था। रघु दौड़ता हुआ आया और बोला, साहब जी एलईडी ऑन करूं क्या? तभी वह बोला कि पहले जाओ मेरे लिए एक नींबू पानी बना दो। विकास ने एलईडी की तरफ नज़र जमाए हुए रघु से कहा और जैसे ही उसने एलईडी ऑन किया, विकास और चिंकी के डांस की हॉट तस्वीरों के साथ कई तरह की बेतुकी हेडलाइन भी आ रही थी। फेमस डॉक्टर विकास और उनकी असिस्टेंट के मध्य आखिर क्या हुआ जो उन्हें एक पार्टी में इतना क्लोज देखा गया। तरह तरह की न्यूज आ रही थी। ये लोग सिर्फ अय्यासियों का एकमात्र साधन होते हैं। उन पर इतने घटिया शब्द सुनकर विकास को गुस्से से जो रिमोट एलईडी की तरफ जोर से फेंका और तुरंत चिंकी को कॉल करने लगा, लेकिन चिंकी उसका कॉल नहीं उठा रही थी। उठाओ चिंकी, डॉक्टर विकास जो झल्ला रहा था। तो अभी उधर से जो विकास ने जो फोन आ रहा था, उसकी मम्मी ने मुस्कुराते हुए कहा, चिंकी ने फोन एक तरफ रखकर कहा, नहीं मम्मी, विकास का फोन है, मैं नहीं उठाऊंगी। तो उसकी मम्मी कहने लगी, क्यों बेटा, उसे तेरी फिक्र होगी इसलिए कर रहा है, यही तो सब मैं चाहती हूँ कि उसकी नब्ज मेरे हाथ में होगी। अब मीडिया के सामने उसे मेरे सारे रिश्ते एक्सेप्ट करने होंगे मम्मी, वरना उसका सीधा असर उसकी फेम लाइफ पर होगा। उसकी बात सुनकर चिंकी की माँ और वह दोनों हंसने लगी। बस एक बार विकास और तुम्हारी शादी हो जाए, फिर उसकी सारी प्रॉपर्टी पर हमारा राज होगा, क्योंकि फिर उसे गरीबों पर इतना रुपया बर्बाद मत करने देना चिंकी। चिंकी कहने लगी, नहीं मम्मी, बस एक बार मुझे विकास मिल जाए, उसकी सारी हैकड़ी बाहर निकाल दूंगी। बहुत पीछे भगाया है उसने आज तक मुझे, अब उसे अपने पीछे नहीं भगाया तो मेरा नाम भी चिंकी नहीं। कहकर दोनों हंसने लगी। तभी एक नौकर ने चिंकी के पास आकर कहा, मैडम डॉक्टर विकास आए हैं। तो वो चिंकी कहने लगी, ठीक है उन्हें यहीं भेज दो। तो वो अपनी मम्मी से कहने लगी, मम्मी, शुरू हो जाइए। चिंकी ने अपनी माँ की तरफ आंख मारी और उसका माँ का झूठा रोना रोते हुए बोली, अरे तू जन्म लेते ही क्यों ना मर गई, कहीं का नहीं छोड़ा तूने। हमें इतने सालों से तेरे बाप ने इतनी इज्जत बनाई थी और उनके जाने के बाद ना जाने कहाँ से यह कर्जा लेकर तेरी पढ़ाई में लगा दिया और तूने सब मिट्टी में मिला दिया। देख तो टीवी और इंटरनेट पर तेरे और डॉक्टर के बारे में क्या क्या बातें हो रही हैं। सुना, उसे तो वैसे भी कभी अपनी इज्जत से कोई मतलब नहीं रहा, इसलिए तो उसके माँ बाप फांसी पर झूल गए। तभी विकास कहने लगा, बस कीजिए आंटी जी, और वह बहुत चिल्ला कर बोला। तभी चिंकी कहने लगी, प्लीज़ मम्मी, आप विकास के बारे में कुछ मत बोलिए, बोलना है तो मुझे बोलिए। चिंकी रोते हुए अपनी माँ पर गुस्सा करते हुए कह रही थी, पता नहीं आप लेडीज़ इतना एडवांस क्यों सोचती हैं। चिंकी, क्या तुम नहीं जानती मुझे गिराने के लिए कितनी कोशिश कर रहे हैं लोग? मैं जानता हूँ कल रात ड्रिंक कुछ ज़्यादा हो गई थी, लेकिन मैं इतना भी बेसुध नहीं हुआ था कि मुझे सही और गलत में फ़र्क पता ना हो। चिंकी कहने लगी, हाँ विकास, मैं जानती हूँ आपने मेरे साथ कुछ गलत हरकत नहीं की, लेकिन लोगों को मैं क्या समझाऊँ, वो तो बस मेरी इज्जत मिट्टी में मिलाने पर तुले हुए हैं और हमेशा एक लड़की को समाज में किस नज़रिए से देखते हैं यह तो आप अच्छे से जानते हैं। चिंकी रोते हुए बोल रही थी। तभी विकास कहने लगा, तुम सिर्फ मेरी अच्छी दोस्त हो, मैंने आपको कभी उस नज़र से नहीं देखा चिंकी। फिर चिंकी की माँ के सामने आकर कहने लगा विकास, आंटी चिंकी पर लगे दागों को हटाने की जिम्मेदारी मेरी है, लेकिन आप उसे कुछ मत कहिए, आपकी बे, बेटी एकदम सही है। उसकी बात सुनकर चिंकी की मम्मी ने जो गुस्से में आकर कहा, इज्जत बनाने में पूरी उम्र लग जाती है विकास बेटे, उसे मिटाने में सिर्फ एक पल। मैं कोई सिंग मैं तो एक सिंगल माँ हूँ, वैसे भी चिंकी के पिता नहीं है। इसके पापा के जाने के बाद मैंने कैसे इसे पढ़ाया लिखाया है यह सिर्फ मैं ही जानती हूँ बेटा। अगर तुम कुछ करना चाहते हो तो मेरी बेटी से शादी कर लो। चिंकी की माँ की बात सुनकर विकास ने जो उन्हें घूरते हुए कहा, ये आप क्या कर रही हैं, कैसी बकवास कर रही हैं आप? शादी और मैं? आंटी जरा उम्र और तजुर्बे के लिहाज से लिहाज कर लीजिए, क्योंकि मुझसे ज़्यादा दुनिया देखी है आपने। एक ऐसे इंसान से अपनी बेटी की शादी करवाना चाहती हैं जो उसे दर्द और अकेलेपन के सिवा कुछ नहीं दे सकता, क्योंकि यह दिल बहुत पहले किसी और का हो चुका है। चिंकी और उसकी मम्मी हैरानी भरी नज़रों से विकास को घूरने लगी। तो वह कहने लगी, तजुर्बा तो यह है कि मैं अपनी बेटी और अपनी हमारी इलाज बचाने के लिए यह सब कह रही हूँ, क्योंकि नाम और रुतबा तो आपका भी बदनाम हो रहा है डॉक्टर विकास। तो विकास कहने लगा, प्लीज़ आंटी, चिंकी की ज़िंदगी का फैसला उस पर छोड़ दीजिए, और अगर ज़्यादा ही तकलीफ़ है तो चिंकी आप मेरे दिल्ली वाले नए अस्पताल में काम कर सकती हो, वहाँ भी काबिल डॉक्टर की सख्त ज़रूरत है। कुछ दिन हम दूर रह लेंगे तो मीडिया वालों के मुंह अपने आप बंद हो जाएंगे। विकास ने चिंकी को समझाते हुए कहा। तो वह बोली, नहीं नहीं विकास, मैं आपकी जॉब कभी नहीं छोड़ सकती। मम्मी आप प्लीज़ विकास पर अपना रौब झाड़ना बंद करेंगी या नहीं? मैं इनकी मर्जी के खिलाफ इनसे शादी नहीं कर सकती।
चिंकी कहने लगी, माँ, दुनिया हमारे रिश्ते को चाहे जो नाम दे, चाहे मेरा घर से निकलना बंद हो जाए, चाहे फिर कोई और लड़का मुझसे शादी भी करे या ना कहे, क्यों, क्योंकि मैं बात पूरी दुनिया में फैल गई है ना। चिंकी ने अपना सर पकड़ते हुए रोने का ड्रामा किया। विकास उसकी परेशानी को समझते हुए बोला, आप बिल्कुल भी फिक्र मत करिए चिंकी, मैं सब ठीक कर दूंगा, बस थोड़ा समय दीजिए। चिंकी ने अपना नाटक शुरू रखा और अपने हाथों में से जो अपना चेहरा छुपा कर बोली, आप कुछ ठीक नहीं कर सकते मिस्टर विकास, क्योंकि यह दुनिया बहुत ही बात को जो रबड़ की तरह बढ़ाती ही रहेगी, मेरा घर से निकलना मुश्किल हो जाएगा। तो विकास कहने लगा, ठीक है चिंकी, मुझे कुछ समय दो, तब तक आप घर में ही रेस्ट करना, जब तक मैं खुद लेने नहीं आ जाता, आप कहीं मत जाना। कहकर विकास ने चेहरे पर गिलास लगाए और बाहर निकल गया। लेकिन सामने मीडिया ने उसे घेर लिया और अपने सवालों की बारिश शुरू कर दी। डॉक्टर विकास, डॉक्टर विकास, आपके और मिस चिंकी के बारे में इतना सब कुछ बोला जा रहा है, आप सुबह सुबह उनके घर से आ रहे हैं, क्या आप उनके घर अपने रिश्ते को एक्सेप्ट करने आए थे? क्या उनकी माँ आप दोनों का रिश्ता स्वीकार कर लिया है? तो क्या अब उम्मीद अस्पताल के एम्प्लॉय उसकी मालकिन बन जाएगी? इस तरह के बेतुके सवालों से परेशान होकर विकास ने गुस्से में रिपोर्टर्स पर झल्लाते हुए कहा, माइंड योर लैंग्वेज, ये इतना बवंडर ही आप लोगों का फैलाया हुआ है। एक मसालेदार खबर के लिए कैसे आप किसी की इज्जत पर कीचड़ उछाल सकते हैं? वो मेरी सिर्फ असिस्टेंट है और ज़्यादा ड्रिंक होने की वजह से थोड़ा क्लोज डांस किया कर लिया, आप लोगों ने तो उसका तमाशा ही बना दिया। आपके घर में आपकी बहन बेटियों के लिए कोई सरेआम कीचड़ उछाले तो आपको कैसा लगेगा? पहले मुझे इसका जवाब दे दीजिए, उसके बाद मैं आपके सवालों का जवाब दूंगा। विकास की रौबीली आवाज़ ने कुछ पल सन्नाटा फैला दिया और गुस्से में वह वहां से गाड़ी में बैठकर चला गया। लेकिन मेंशन पहुंचते ही गुस्से से अपने ब्लेजर को सोफे पर पटकते हुए रघु को आवाज़ लगाने लगा, रघु मेरे लिए एक स्ट्रॉन्ग सी कॉफ़ी बनाकर लाओ जल्दी। तो रघु बोला, जी साहब, कहकर रघु झट से किचन में चला गया। शादी, इज्जत, रिश्ते सब झंझट में नहीं पड़ना मुझे, विकास कहने लगा। कैसे बताऊं सबको कि आज भी मेरे दिल में मूर्ति बसी हुई है, उसका इश्क हर जगह मुझे नजर आता है और शायद इसी वजह से मुझसे इतनी बड़ी भूल हो गई है। तभी सामने कैलेंडर की तारीख देखकर विकास कहने लगा, ओ यह कैसे भूल गया मैं, आज तो मम्मी पापा का श्राद्ध है, मुझे शिव जी की पूजा कर जरूरतमंदों को सामान बांटना है। उसने एक कॉल मिलाया और श्रीधर जल्दी अपने पुराने शिव मंदिर में पूजा का इंतजाम करो, आज पापा मम्मी का श्राद्ध है। और हाँ, बाजार में जो भी रसोई का सूखा सामान और कपड़ों के डिब्बे डिब्बों में पैक करके आना गरीबों को बांटने के लिए। उधर से आवाज़ आई, जी सर। श्रीधर ने कुछ ही घंटों में सारा इंतजाम कर दिया। विकास भी वहाँ मंदिर में पहुंच गया और पूजा शुरू करके पूर्ण विधि से श्राद्ध संपन्न किए। तभी पंडित जी ने श्राद्ध के पकवान कौओं को खिलाने के लिए कहा। विकास जैसे ही कौओं को खाना खिलाने सीढ़ियों से नीचे उतर रहा था, तभी उसके कानों में किसी बच्ची के रोने की पुकार सुनाई दी।
उसने दूसरी तरफ देखा जहां सीढ़ियों से घूंघट निकाले और एक औरत एक बच्ची को चुप करा रही थी, लेकिन वह भूख के मारे गला फाड़ फाड़ कर रोई जा रही थी। उसने उस पर ध्यान न देकर पहले कौओं को खाना खिलाया, उसके बाद बच्ची के रोने की दिशा में गया, जहां सीढ़ियों में कई भिखारियों की कतार में वह घूंघट वाली औरत की गोद में भूख की वजह से रोए जा रही थी वह बच्ची। उसे देखकर विकास के मुंह से सहसा निकला, मूर्ति! और वह दौड़कर उसे पहले पानी का गिलास लेकर बच्ची को पिलाने लगा। फिर पानी पिलाते हुए सब उसने मूर्ति की तरफ देखकर पूछा, मूर्ति आप यहाँ? उसका सवाल सुनकर मूर्ति नजरें चुराती हुई बच्ची को देखने लगी। उस समय मूर्ति की हालत यह थी कि फटी हुई ओढ़नी में उसका चेहरा हल्का हल्का दिखाई दे रहा था। विकास ने श्रीधर को आवाज दी और कहा कि इन सबको भोजन कराओ। एक प्लेट से घुटनों के बल मूर्ति के पास बैठकर उस बच्ची को खाना खिलाने लगा। उसे अचानक देखकर मूर्ति थोड़ी सकुचा रही थी, लेकिन उसकी नजरें बार बार विकास के चेहरे पर थम जाती। जब बच्ची की भूख शांत हुई तब विकास ने उसे मूर्ति की गोद से ले लिया और उसका हाथ पकड़कर अपने साथ लेकर जाने लगा। मूर्ति ने अपना हाथ छुड़ाने के लिए विकास की तरफ देखा, लेकिन उसकी गुस्से भरी नजरें देखकर वह कुछ नहीं बोल पाई और चुपचाप उसके साथ जाने लगी। गाड़ी में बैठते ही मूर्ति की गोद में बच्ची को बैठाकर जो विकास ड्राइव करते हुए विकास ने कहा, कहाँ है तुम्हारे पति का घर और सारी जिम्मेदारी क्या तुमने ही अपने कंधों पर उठा रखी है? क्या बच्चे भी तुम पैदा करो और उनकी परवरिश भी तुम करो और सबका पेट भी तुम ही भरो? आज उस इंसान को मुझे जवाब देना होगा, बताओ कहाँ मिलेगा आपका पति? विकास के सवाल सुनकर मूर्ति ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी और खाली नजरों से खिड़की की तरफ देखने लगी। जब मूर्ति ने कोई जवाब नहीं दिया तब विकास ने फिर गुस्से में कहा, मूर्ति मैं कुछ पूछ रहा हूँ, क्या तुम बताओगे कि तो तुम्हारा ससुराल कहाँ है? तभी तो मैं वहां छोड़ सकूंगा तुम्हें। तब मूर्ति ने कहा, मेरा ना कोई बसेरा है ना कोई ठिकाना, मैं एक ऐसी अभागिन हूँ जिसकी जिसका ठोकरों और गरीबी के सिवा कोई सगा नहीं है। मूर्ति की बेबस नजरों से विकास को देखते हुए कहा तो उसकी बात सुनकर विकास को अचानक उसने गाड़ी रोक दी और एकटक उसे निहारते हुए कहा, ये तुम्हारा वहम है मूर्ति, क्योंकि जिसने आपके लिए अपनी पूरी दुनिया कर, कुर्बान कर दी और आगे भी सिर्फ आपके लिए ही दिल का कोना खाली कर रखा है, उसे शायद आप कोई मौका ही नहीं देना चाहती। विकास की बात सुनकर मूर्ति आगे कुछ नहीं बोल पाई और खिड़की में देखने लगी, लेकिन आंखों से आंसुओं ने मानो विकास को जवाब दे दिया था। उसके बाद उसने कुछ भी नहीं पूछा और सीधा अपने मेंशन में ले जाने लगा। मेंशन के पास गाड़ी रोकते ही मूर्ति ने झांक कर देखा तो उसे थोड़ी नजदीक से एक छोटा सा घर दिखा, जिस उसने सकुचाते हुए कहा, मैं और मेरी बेटी यहाँ नहीं रह सकते, ये नौकरों के लिए है। मूर्ति क्या यहाँ रहने लायक है?
तो मूर्ति ने, विकास ने एक टक मूर्ति की ओर नजरें गड़ाए हुए कहा, हाँ, क्योंकि हम सब आपको पुकार नहीं सकते तो किस हैसियत से आपके बंगले में रह जाएंगे। मूर्ति की बात सुनकर विकास की आंखें गुस्से में तमतमा गई। कौन, किसने पुकारने का हक छीन रहा है? इसकी बात तो आप ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा होगा मूर्ति। फिर भी अगर आपकी यही इच्छा है तो मैं अभी उसकी साफ सफाई करवा देता हूँ और आपके लिए जो ढंग के से कपड़े भी भिजवा रहा हूँ। खुद को इन झंझटों में कैद रखने के से जो बाहर निकलिए आप, क्योंकि यहाँ ऐसा कोई नहीं है जिससे आपको अपना चेहरा छुपाना पड़े। विकास ने गाड़ी का दरवाज़ा खोलकर कहा। मोहिनी चुपचाप नीचे उतर गई और बच्ची को गोद में लिए उस छोटे से मकान की तरफ जाने लगी। आपको ठीक लगे तो मेरे साथ डिनर कर सकती हैं मूर्ति। आज मेरे मम्मी पापा का श्राद्ध था, इसलिए मैंने भी अभी तक कुछ नहीं खाया। उनके जाने के बाद खाने का कोई होश ही नहीं रहता, क्योंकि जब कोई जिद करके खिलाने वाला भी तो नहीं रहा ना। विकास के शब्द सुनकर मूर्ति पलट कर देखती रही और क्योंकि अब उसके पास मना करने के लिए कोई शब्द नहीं थे और वह चुपचाप उसके पीछे चल पड़ी। एक बड़ा सा महल जैसा बंगला जहाँ हर चीज़ बहुत ही अदब से सजी हुई थी। एक तरफ महंगी सजी हुई, दूसरी जो सजा हुआ किचन था। मूर्ति ने जब चारों तरफ नज़र दौड़ाई तो विकास से पूछे बिना नहीं रह सकी, इतने बड़े बंगले में मंदिर के लिए कोई जगह नहीं है विकास जी, डॉक्टर बाबू। तो उसकी बात सुनकर विकास ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा, जब भगवान के पास मेरे लिए समय नहीं तो मेरे पास उसके लिए कैसा समय। मेरी माँ उन्हें इतना पूजती थी, लेकिन उन्हें उनकी एक इच्छा भी उनकी पूरी नहीं की और ना ही दीपक जलाने वाली आएगी और ना ही मंदिर बनने वाला है। खैर छोड़िए मूर्ति, आप बैठिए, पहले लंच कर लेते हैं। इस बेबी को भी बैठा दीजिए, गोद में थक गई होगी। उसकी बात सुनकर मूर्ति बच्ची को सोफे पर बैठाकर डाइनिंग टेबल पर बैठ गई। बार बार ना चाहते हुए भी विकास की नज़रें बस मूर्ति को निहारने लग गईं और मूर्ति खाना खाते हुए भी बस अपनी बेटी पर ध्यान जमाई हुई थी। वो खेल रही थी। मूर्ति, डॉक्टर विकास कहने लगे, आप खाना तो आराम से खा लीजिए। और यह कहकर वह फिर से खाने में लगी। खाना खाने के बाद मूर्ति बच्ची को जैसे ही गोद में उठाकर जाने लगी, विकास ने उसका हाथ पकड़ लिया और कहा, मूर्ति कहने लगी, ये क्या कर रहे हैं आप? मूर्ति ने बिना पलटे ही कहा। तो वह डॉक्टर विकास कहने लगे, मूर्ति, उस रात तुम मुझे बिना बताए क्यों चली गई थी? क्या मुझे बताने का एक बार भी आपके मन में ख्याल नहीं आया? विकास ने भरी नज़रों से मूर्ति को देखकर कहा। तभी उसकी नज़र किचन में काम कर रहे रघु पर गई, जिसे देखकर वह एकदम चौंक गई। उसकी आंखों से आंसू निकलने लगे। वह विकास का हाथ झटक कर गुस्से में रघु के पास गई और उसके गाल पर एक तमाचा जड़ दिया। बोली, मेरी जिंदगी नरक से बदतर बनाकर खुद आराम से उसी इंसान के घर पर काम कर रहे हो जिससे मुझे बरसों पहले अलग कर दिया, फिर यहाँ से कोई बड़ी रकम लेने की फ्राक में हो। मूर्ति की बात सुनकर विकास भी उसके नज़दीक आकर कहा, मूर्ति, तुम मेरे नौकर पर इतना गुस्सा क्यों कर रही हो?
तो मूर्ति कहने लगी, डॉक्टर बाबू आपको जानना था ना मैं उस रात क्यों चली गई, तो ये बात आप इस मक्कार इंसान से पूछिए। ये मेरे बापू के बहुत अच्छे व्यवहारी थे, इसलिए इन पर विश्वास करके मैं अपने बापू के पास जाने के लिए इनके साथ चली गई, क्योंकि इन्होंने मुझे कहा कि अगर मैंने यहाँ किसी को बता दिया तो कोई भी मुझे जाने नहीं देगा। डॉक्टर बाबू, बापू की इतनी याद आ रही थी कि बिना सोचे समझे मैं इसके साथ चली गई और इसने इस बच्ची के दादा को मुझे बेच दिया, क्योंकि इसकी माँ जन्म लेते ही मर गई। मैं उसी दिन भागकर आपके पास आना चाहती थी, लेकिन इस बच्ची ने मेरी उंगली पकड़ ली और मेरे कदम वहीं रुक गए। मुझे फिर अपनी फिक्र से ज़्यादा इसकी चिंता होने लगी। इसके पापा नशे की हालत में इसके साथ दुश्मनों से भी बुरा बर्ताव करते हैं, इसलिए मेरा कैसे इसे छोड़ने का जो मन कर सकता था। मूर्ति ने रोते हुए कहा। उसकी बात सुनकर विकास ने रघु को गुस्से में दीवार पर चिपकाते हुए कहा, इतना बड़ा अपराध किया है तूने और मेरे घर में ही पनाह ले रखी है। साले तुझे तो सलाखों के पीछे होना चाहिए। रुक अभी पुलिस स्टेशन फ़ोन करता हूँ। कहकर विकास ने पुलिस को फ़ोन किया तो वह कहने लगा, नहीं बाबूजी मुझे माफ़ कर दीजिए, इस लड़की के भोलेपन का फ़ायदा उठाकर मैंने यह सब किया, मैं थोड़ा लालची हो गया था। रघु हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाने लगा, लेकिन आकाश ने उसकी एक नहीं सुनी और तुरंत पुलिस को सौंप दिया। मूर्ति के अचानक छोड़कर जाने की वजह जानकर विकास को अंदर ही अंदर शर्मिंदगी होने लगी। वह पहले मूर्ति और बच्ची के लिए कपड़े और बाकी की जरूरत का सामान लेकर आया, फिर उनके पास गया। वहाँ वह उस घर में बच्ची को सीने से चिपकाई गहरी नींद में सो रही थी। उसे ध्यान से देखकर उसके चेहरे पर एक शगुन महसूस करने लगा और जो उसके बेड पर बैठकर कुछ पल उसको निहारने लगा और मन ही मन सोचने लगा, मैंने आपके बारे में क्या क्या नहीं सोचा, आपको धोखेबाज समझा, आपको अपने दिल से निकालने की कोशिश की, लेकिन आपका प्यार इतना गहरा था कि मेरा हर प्रयास बेकार हो गया। बहुत बड़ी गलती कर दी मैंने मूर्ति आपको समझने में। कैसे भूल गया था, जिसने अंजलि भाभी के लिए खुद की इज्जत की परवाह नहीं की, वो दूसरे के लिए कुछ भी कर सकती है। आज तुम्हारा दर्जा भगवान से भी ऊपर हो गया मूर्ति। ये दुनिया पत्थर है, भगवान में पत्थर ढूंढती है, लेकिन मुझे तो तुम में भगवान नजर आता है। आपके चेहरे की मासूमियत मुझे आज तक किसी दूसरी लड़की में नहीं दिखाई दी। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ मूर्ति, और सच अब तुमको खुद से दूर कभी नहीं जाने दूंगा। इस बच्ची का जीवन संवारने में तुम्हारी पूरी मदद करूंगा। ऐसा कोई काम नहीं करूंगा जिससे आपके दिल को ठेस लगे, क्योंकि इतने दिन आपसे दूर रहकर आपके सिर्फ होने की अहमियत जान गया हूँ मूर्ति। तभी विकास के फोन की घंटी बजने लगी। उसने साइलेंट करने की पूरी कोशिश की थी, लेकिन फिर भी मूर्ति की नींद खुल गई। विकास फोन को बंद कर मूर्ति से कहने लगा, आपके और बेबी के लिए कपड़े लेकर आया था, डायपर और दूध की बोतल और खिलौने भी हैं, आप देख लीजिए, बाकी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बता देना। सामान को देखकर मूर्ति मुस्कुराने लगी। आपको बच्चे की ज़रूरत के सामान का कैसे पता चला डॉक्टर बाबू? आपके पास तो कोई बच्चे भी नहीं है। तब वह बोला, हाँ मूर्ति, मुझे इन सब का कोई आइडिया नहीं था, लेकिन मैंने इंटरनेट पर सर्च करके पता किया। विकास ने सर खुजाते हुए कहा। उसकी बात सुनकर मूर्ति हंसने लगी। उसे हंसते हुए देखकर विकास ने नजरें कुछ पल के लिए उसी पर जम गई। अच्छा, अभी गुड़िया सो रही है, मैं इतनी देर में नहा लेती हूँ, आप कुछ देर यहाँ बैठे रहिए, कहकर मूर्ति नहाने चली गई। विकास ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ ठीक है, आप जाइए। मूर्ति जैसे ही नहाने गई, उसके कुछ पल के बाद ही छोटी बच्ची अंगड़ाई लेते हुए उठकर बैठ गई। जब विकास ने उसकी तरफ देखा तो वह मुस्कुराने लगी और उसकी मुस्कुराहट देखकर विकास की आंखें छलक आईं और कहने लगा कि आपकी इसी मुस्कान के लिए मेरी मूर्ति ने सब कुछ त्याग दिया, लेकिन अब मैं और वो आपके लिए हर वो प्रयास करेंगे जिससे आपका आने वाला जीवन सुखी खुशियों से भर जाए, आप सुखी रहें। आपको इतना काबिल बना दूंगा बच्ची कि आपके पिता आपके लिए तरस जाएंगे। उसकी बातों पर छोटी बच्ची ताली बजाकर खिलखिलाकर हंसने लगी। उसे खेलता देखकर विकास उसे गोद में उठाकर किस करने लगा। इतने में मूर्ति भी नहा कर आ गई। दोनों को खेलता देखकर उसके चेहरे पर बड़ी सी मुस्कान तैर आई। वह कहने लगी कि ये बच्ची है जो मेरी छोटी, इसके बापू ने कभी इसे इतने प्यार से गोद में नहीं लिया, लेकिन डॉक्टर बाबू यह कोई रिश्ता ना होने से भी बाद में भी इतना प्यार कर रहे हैं। सच में आप सबसे कितने अलग हैं। तभी जो छोटी बच्ची, उसका नाम जो माही था, माही ने मुंह बनाकर कहा, मम्मा छू छू, और आकाश उसकी बात समझ नहीं पाया। तब मूर्ति उसके पास जाकर मुस्कुराते हुए बोली, इसे सूसू करना है, उसे गोद में दे दीजिए वरना आपके कपड़े खराब कर देगी। तो विकास बोला, वो मैं समझ नहीं पाया। विकास ने जवाब दिया और उसे मूर्ति की गोद में दे दिया। कोई बात नहीं, धीरे धीरे सब समझ जाएंगे, मूर्ति ने मुस्कुरा कर कहा और टॉयलेट में लेकर चली गई। आपको समझने में इतना समय लग गया तो इसे समझने में तो पता नहीं कितना समय लगेगा मैडम, विकास ने जो दिलकश नजरों से मूर्ति को जाते हुए देखकर कहा। तभी उसके मोबाइल पर चिंकी की कॉल आने लगी। उसने नंबर देखकर विकास का चेहरा उतर गया। ओ यार, इस मुसीबत को फालतू में गले लगा लिया, अब ये पीछा ही नहीं छोड़ने वाली। बड़बड़ाते हुए विकास ने फोन रिसीव कहा किया और कहा, हाँ चिंकी क्या है? आ तो भी चिंकी कहने लगी, आप कहाँ हैं, अस्पताल क्यों नहीं आए आज, कितने इमरजेंसी केस अटके हुए हैं? चिंकी ने पूछा तो वह बोला, हाँ थोड़ा सर दर्द कर रहा था, मैं अभी आता हूँ। तो वह कहने लगी, नहीं बस दवाई ली है, अभी अभी थोड़ा आराम ही कर लूँ, कर लो आप। और विकास ने बहाना बनाते हुए कहा, मैं आऊँ क्या? विकास, अगर ज़्यादा तबीयत खराब है तो चिंकी ने कहा परेशान होने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि विकास तो नाटक करते हुए कह रहा था। वह कहने लगा, नहीं नहीं चिंकी, दवाई ले ली है, कुछ देर में ठीक हो जाएगा। चिंकी कहने लगी, क्या मैं आऊँ? तो विकास कहने लगा, नहीं नहीं, तुम्हें आने की ज़रूरत नहीं है, आप स्टाफ को संभालिए, मैं अपना ध्यान खुद रख लूँगा। विकास ने कहा और फ़ोन कट कर दिया। जैसे वह पीछे पलटा, सामने मूर्ति हाथों को समेटे हुए उसे ही घूर रही थी। क्या डॉक्टर बाबू, आप कब से बच्चों की तरह बहाने बनाने लगे? जाइए अस्पताल में, आपकी जरूरत होगी। मूर्ति ने बात मूर्ति की बात सुनकर विकास नजरें चुराने लगा, लेकिन वह उसके सामने खड़ा होकर दोनों हाथे कमर पर लगाकर फिर बोला, आप नजरें क्यों चुरा रहे हो जनाब? वहाँ मरीज आपसे उम्मीद लगाए बैठे हैं और आप यहाँ पर आराम फरमा रहे हैं। तो विकास कहने लगा, ऐसी बात नहीं है, इतने दिनों बाद आपको देखा है तो मन नहीं कर रहा आपको और माही को छोड़कर जाने का। विकास सर खुजाते हुए कहने लगा। मूर्ति कहने लगी, डॉक्टर साहब अब हम यहीं हैं, इसलिए आप अपने काम पर ध्यान लगाइए। तभी विकास बाबू कहने लगे, लेकिन ध्यान तो आप पर लगा हुआ है, काम पर कैसे होगा? तभी दरवाजे पर जाने के बाद जो पॉकेट में हाथ डाला तो फिर मुड़कर देखा, जो नन्ही सी बच्ची माही गोद में उठाते देखकर वह फिर से उसके नज़दीक आया और फिर एक किस लेकर वह मूर्ति की तरफ देखकर मुस्कुराते हुए वहां से चला गया। उसकी प्यारी सी हरकत पर मूर्ति के चेहरे पर मुस्कान आ गई। दो नौकरों को बुलाकर उसने कहा कि आपको इनकी हर छोटी बड़ी चीज़ का ध्यान रखना है, शिकायत का कोई मौका नहीं मिलना चाहिए और गाड़ी खड़ी है, किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मार्केट से ले आना। कहकर जो विकास एक नज़र मूर्ति पर डालकर खिड़की से देखकर वहां से चला गया। अस्पताल में पहुंचते ही चिंकी उसके नज़दीक आकर कहने लगी, विकास आज आपने पूरे अस्पताल का ब्यौरा नहीं लिया, पहले वो कर लीजिए। तो विकास कहने लगा, नहीं चिंकी, मैं पहले इमरजेंसी केस देख लेता हूँ, आज आप राउंड पर चली जाइए। विकास ने सर पकड़ते हुए कहा, लगता है चिंकी कहने लगी आपकी तबीयत ठीक नहीं है। तो विकास कहने लगा, ठीक है, आप इमरजेंसी वार्ड में चले जाइए, बाकी का मैं देख लेती हूँ। चिंकी ने फाइल उठाकर कहा। उस दिन पूरे दिन विकास का जो अस्पताल में मन नहीं लगा, उसे जब भी समय मिलता वह अपने नौकर को मूर्ति के बारे में पूछता फोन करके कि मूर्ति और बच्ची कैसी है, लेकिन चिंकी के नज़दीक आते हुए फ़ोन कट कर देता। रात को मूर्ति अपनी माही को सुला रही थी, तभी बर्तन धोती हुई राम दुलारी ने उसे सकुचाते हुए पूछा, दीदी आपको एक बात कहें, मुझे और मेरे मर्द को यहाँ लगे छः महीने हुए हैं, क्योंकि इससे ज़्यादा दिन कोई नौकर टिक नहीं पाता। वह आगे कुछ बोलती तो मूर्ति ने बीच में टोकते हुए कहा, लेकिन क्यों नहीं टिक पाते? तो वह राम दुलारी कहने लगी, क्योंकि डॉक्टर बाबू की जो दोस्त है उन्हें भगाने पर मजबूर कर देती है, बल्कि डॉक्टर बाबू शादीशुदा जोड़े को ही काम पर रखती हैं वो, फिर भी उनके मन में हर नौकर और औरत को प्रति वह शक की भावना रखती हैं। मुझे भी हर बार धमकी देकर जाती हैं कि मैं साड़ी में पेट बिल्कुल भी दिखना नहीं चाहिए, कॉलर वाला पूरी बाजू का ब्लाउज ही पहनना है, वरना तुझे और तेरे मर्द को यहाँ से निकलवा दूंगी। राम दुलारी की बात सुनकर मूर्ति सोच में पड़ गई, लेकिन उनकी तो कोई दोस्त इतनी घटिया सोच की नहीं रखती थी। किसकी बात कर रही है मूर्ति? सोचने लगी कि राम दुलारी किसके बारे में बोल रही है। मूर्ति ने पूछा, अरे आपको नहीं पता दीदी? राम दुलारी कहने लगी, कल से पूरे सोशल मीडिया और टीवी पर डॉक्टर बाबू और चिंकी मैडम का नाम जोड़ा जा रहा है। दोनों की बहुत से नज़दीक की फोटो भी दिखाई जा रही हैं, इसलिए आज सुबह ही डॉक्टर साहब चिंकी मैडम से मिलने उनके घर गए थे। आपको विश्वास नहीं तो रुकिए, कहकर राम दुलारी ने टीवी ऑन कर दिया, जिसमें वही बेतुकी बातें और दोनों को एक साथ फोटोज दिखाई जा रही थी। चिंकी और विकास को इतना नज़दीक देखकर मूर्ति की आंखें भर आईं। ये मुझे क्या हो रहा है, मूर्ति सोचने लगी। डॉक्टर बाबू अपनी ज़िंदगी में बहुत आगे बढ़ चुके हैं और मैं उनके बीच रोड़ा बनकर चली आई।
राम दुलारी कहने लगी, दीदी आपको ये सब इसलिए बताया क्योंकि आप भी चिंकी मैडम से बचकर रहना, शायद दोनों के बीच कुछ चल रहा है। राम दुलारी ने कहा और अपने काम में लग गई। लेकिन मूर्ति के मन में तो जो अब उथल पुथल मचने लगी। वह सोचने लगी, मैं ही चाहती थी डॉक्टर बाबू अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ जाएं, फिर क्यों मुझे इतनी तकलीफ हो रही है? नहीं नहीं, ये हो नहीं हो सकता, मैंने खुद उनकी आंखों में अपने लिए बेपनाह प्यार देखा है। मूर्ति कमरे के पास जाकर चेहरा छुपा कर रोने लगी। तभी विकास ने ऑपरेशन थिएटर से बाहर निकलकर राम दुलारी के पति को फोन करके पूछा, बनवारी, मूर्ति और जो माही क्या कर रही हैं, दोनों ने खाना खा लिया? तो वह बोला, नहीं साहब, मैडम जी थोड़ी देर पहले टीवी पर न्यूज़ सुन रही थी, शायद माही बिटिया सो गई हैं। न्यूज़ का नाम सुनते ही विकास परेशान होकर सोचने लगा, आज तो न्यूज़ ने मेरे और चिंकी के बारे में ही दिखाया जा रहा होगा। हे भगवान, फिर से मूर्ति कुर्बानी देने के लिए तैयार ना हो जाए। कहकर विकास कपड़े चेंज करके मेंशन के लिए निकल गया। लेकिन चिंकी ने उसके सामने आकर पूछा, क्या हुआ विकास, आप घर जा रहे हैं? तो वह बोला, हाँ चिंकी, वो मेरा सर बहुत तेज फटा जा रहा है दर्द से, मुझे रेस्ट की सख्त ज़रूरत है, तुम प्लीज़ यहाँ संभाल लेना, मैं जा रहा हूँ। कहकर विकास वहाँ से चला गया। आज डॉक्टर साहब के मिजाज कुछ बदले से लग रहे थे, कहीं इनका इरादा मुझसे दूरी बनाना तो नहीं है। चिंकी परेशान होकर सोचने लगी, पता नहीं मेरी ही ज़िंदगी में इतनी उलझनें क्यों हैं, एक डोर सुलझाता हूँ, विकास सोचने लगा, दूसरी उल, उलझ जाती है। अब मूर्ति और मेरे बीच किसी को मैं नहीं आने दूंगा, बहुत जल्दी चिंकी को भी उसके बारे में सब बता दूंगा। विकास गाड़ी चलाते हुए अपने और मूर्ति के बारे में सोचकर बहुत परेशान हो रहा था। थोड़ी देर में वह मेंशन पहुंच गया और गाड़ी से उतरकर सीधा मूर्ति के पास जाने लगा। अंदर जाते ही राम दुलारी और बनवारी के जो अपने घर में जाने का इशारा किया। उसके जाते ही विकास मूर्ति के बेडरूम में आया, जहाँ मूर्ति जो माही के पास लेटी हुई आंसू बहा रही थी। मूर्ति, विकास की आवाज़ सुनकर मूर्ति ने दुपट्टे से अपने आंसू पोंछे और अब इन्हें छुपाने की बिल्कुल भी कोशिश मत करो, विकास ने मूर्ति के नज़दीक बैठकर कहा। उसकी बात सुनकर मूर्ति जो हाथ जोड़कर बोली, हमें माफ़ कर दीजिए डॉक्टर बाबू, हमेशा आपकी ज़िंदगी में ग्रहण बनकर चले आते हैं। उसकी बात सुनकर विकास ने जो उसके हाथों को थाम कर कहा, पागल हो क्या? ऐसे लफ्ज आपकी जुबान पर कैसे आ सकते हैं जो मेरे दिल को छलनी करते हैं? हमारा यकीन कीजिए। जो मूर्ति कहने लगी, डॉक्टर बाबू हमें बिल्कुल भी नहीं पता था आपके और चिंकी मैडम के बारे में। मूर्ति ने रोते हुए कहा और उसे रोते देखकर विकास ने उसके चेहरे को हाथों में थाम कर कहा, पता तो आपको अब भी कुछ नहीं है, देखो मेरी आंखों में कहीं से भी लगता है कि कोई दूसरी लड़की इनमें बस जाए। उसकी बात सुनकर मूर्ति गहरी नज़रों से उनकी आंखों को देखने लगी और कुछ पल के लिए वह सब कुछ भूल गई। विकास भी खुद को नहीं रोक पाया और आहिस्ता आहिस्ता उसके पास आ गया और दोनों जो अपने अतीत की बातों को भूल गए।
तभी विकास ने उसके चेहरे को हाथ में लिया, हाथों में पकड़ा और बोला, क्या तुम्हें मेरी आंखों में प्यार नहीं दिखाई देता? क्या मेरी ज़िंदगी में कोई और लड़की आ सकती है? तुम्हारे अलावा मूर्ति मेरी ज़िंदगी में कोई नहीं आ सकता। चिंकी के इतने नज़दीक जाने का रीज़न भी सिर्फ आप ही हो। आपके जाने के बाद हर जगह मुझे बस आप ही आप नज़र आती थी। आ, उस शाम थोड़ी सी ड्रिंक ज़्यादा होने की वजह से चिंकी में मुझे आप नज़र आने लगी। और वो सब कहकर विकास ने नज़रें फेर कर खड़ा हो गया। तो वह कहने लगी, मूर्ति आपको शर्मिंदा होने की कोई ज़रूरत नहीं विकास बाबू, और अपनी आपके प्यार की गहराई मैंने महसूस कर ली है डॉक्टर बाबू। और तभी माही को बेड पर लिटाकर मूर्ति किचन में दूध लेने चली गई। उसके जाते ही विकास जो माही को खिलाकर खुद को सहज करने लगा। मूर्ति भी किचन से दूध लाकर गर्म करती हुई अपने और विकास के जो पास आकर सोचकर शर्माकर जो मुस्कुराने लगी। तब तक मूर्ति दूध लेकर आई। विकास जो माही को लेकर खिड़की के पास खड़ा बातें कर रहा था। मूर्ति उसके पास जाकर कहने लगी, लाइए मैं इसे दूध पिलाकर देती हूँ और तो आप रेस्ट कर लीजिए। विकास ने उसके हाथ से बोतल लेकर कहा कि माही को मैं पिला देता हूँ, और वह माही को देखने लगा। माही रोते हुए बोली, नहीं मुझे मम्मा मम्मा मतलब मैं तो किसी को भी अच्छा नहीं लगता। विकास कहने लगा, इसलिए सब दूर जाने की कोशिश करते हैं, जाओ अपनी मम्मा के पास। विकास ने मुंह लटकाकर माही को मोहिनी मूर्ति की गोदी में दे दिया और उसे उदास होता देखकर मूर्ति ने प्राची को बेड पर लिटाकर दूध की बोतल थमा दी और विकास के पास आकर बोली, किसने कहा आपको कि आप किसी को पसंद नहीं हो? उन मरीजों से पूछो जो आपके इलाज से ठीक होकर ढेरों दुआएं देकर जाते हैं, जिन्हें आपके अस्पताल में भगवान के मंदिर से ज़्यादा आप पर उम्मीद रहती है। उनकी उसकी बात सुनकर वह बीच में ही बोल पड़ा, पर मैं तो आपसे पूछता हूँ, क्या आप मुझे पसंद करती हो? विकास ने नशीली नज़रों से कहा। तो मूर्ति ने सुनकर जो नज़रें झुका ली और वहाँ से जाने लगी। लेकिन विकास ने उसका हाथ पकड़कर कहा, अपने नज़दीक लाकर कभी तो खुद सवाल बनाती हो और बिना जवाब दिए जाने भी लगती हो। तभी जो माही रोने लगी और मूर्ति उसे कहने लगी, देखो बच्ची रोने लगी है, मैंने आपसे कहा ना कि मैं आपसे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ और आपके अलावा मेरी ज़िंदगी में कोई नहीं आएगी। विकास की झील सी आंखों में देखकर जो वह कहने लगी। तभी मूर्ति कहने लगी, फिर चिंकी जी के इतने करीब कैसे चले गए आप? पूरी दुनिया की नज़रें आप पर हैं, आप उससे शादी करेंगे? इंसान की एक गलती की उसका भविष्य बर्बाद कर देती है डॉक्टर बाबू। मूर्ति उसकी आंखों में देखकर मायूसी से कहने लगी। तो विकास ने कहा, आप क्या चाहती हैं मूर्ति, मैं किसी और से शादी करके उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दूं? और मैंने आपको बताया कि ज़्यादा पीने की वजह से मैं उसमें आपको देख रहा था, पर अब आप मेरे पास हैं, मेरे साथ हैं, मैं अपने पहले प्यार को छोड़कर गलत फैसला कैसे ले सकता हूँ? अगर शादी होगी तो सिर्फ आपसे, वरना कोई दूसरी लड़की मेरे ख्याल, मेरे जहन में क्या मेरी ज़िंदगी में कभी नहीं आएगी। यह सोचकर उसने जवाब दिया और शुभ रात्रि कहकर विकास वहाँ से चला गया।
उसकी बात सुनकर मूर्ति मनी मन सोचने लगी, फैसला तो बहुत पहले कर लिया था डॉक्टर बाबू, आपके छूने से जो सुकून मिलता है वो मुझे पहले कहीं नहीं मिला, क्योंकि आपका निस्वार्थ प्रेम मुझे आपकी दीवानी बना डाला। पर डर लगता है आपको पाने के चक्कर में हमेशा के लिए ना खो दूं, क्योंकि अतीत के पन्ने आपके सामने खोलने बाकी हैं। अगली सुबह सुबह उठते ही बालकनी में खड़ा होकर विकास मूर्ति को देख रहा था। तभी गेट पर चिंकी को आते देखा तो उसके होश उड़ गए। चिंकी ने आते ही मूर्ति को घर को खुला देखकर दुलारी से पूछा, कोई नई नौकरानी आई है क्या? उसकी बात सुनकर दुलारी ने हैरानी से कहा, आपको साहब जी ने नहीं बताया मूर्ति मैडम के बारे में? अरे ये तुम उसे मैडम किस रिश्ते से बोल रही हो? चिंकी ने उसे डांटा। मुझे आकाश जी ने क्या बताया है? तो चिंकी ने हैरानी से पूछा। तो तभी विकास कहने लगा, गुड मॉर्निंग चिंकी, आप इतनी सुबह कैसे? तब चिंकी कहने लगी, कल आपकी तबीयत ठीक नहीं थी ना विकास, इसलिए हालचाल जानने आ गई। चिंकी ने विकास को जैसे ही कहा, उसकी नज़र विकास के पास खिलखिलाकर चली आ रही नन्ही सी माही पर पड़ी, जिसे देखकर उसने कहा, विकास तुमने नई नौकरानी रख ली, शायद ये उसी की बेटी है। तो विकास कहने लगा, नहीं नहीं चिंकी, और कहकर विकास पहले माही को गोद में उठाया और प्यार से उसको किस करके चिंकी के पास आकर बोला, आप अंदर चलकर बैठे, मैं आपसे वही बात करता हूँ। विकास की बात सुनकर चिंकी प्राची जो माही को गुस्से से घूरती हुई धीरे धीरे जाने लगी, लेकिन तभी मूर्ति उसकी दूध की बोतल लिए वहां आ गई, जिसे देखकर वह रुक गई। प्राची आओ, आपको दूध पीना है ना बेटा, इनके साथ बाद में खेल लेना। जो मूर्ति जो माही का हाथ बढ़ाकर कहने लगी तो वह कहने लगा, विकास कोई बात नहीं मूर्ति, इसे दूध मैं पिला देता हूँ, आप तब तक अपना कोई कोई और काम कर लीजिए। विकास ने मुस्कुराते हुआ। मूर्ति जैसे ही वापस आने लगी तो माही उसे देखकर रोते हुए बोली, नहीं मम्मा पास जाना है। अरे बड़ी शैतान है, इसे तो मम्मा के आते ही जो अपनी भाषा बदल देती है। विकास ने उसके गालों को छूकर हंसते हुए कहा, लीजिए आप इसे ले जाइए। तो वह कहने लगी, मूर्ति डॉक्टर बाबू हमने तो पहले ही कहा था आप अस्पताल के लिए तैयार होना होगा आपको। मूर्ति ने मुस्कुराते हुए कहा और माही को गोद में लेकर जाने लगी। उन्हें इतनी सहजता से बात करते देखकर चिंकी से रहा नहीं गया। वह गुस्से में विकास के पास आकर बोली, क्या आप पहले मुझे बताएंगे इस बच्चे और इसकी माँ से आपका क्या रिश्ता है? उसकी बात सुनकर मूर्ति के कदम वहीं रुक गए। वह पलटकर विकास और चिंकी को देखने लगी। तभी विकास कहने लगा, एक मिनट, मैं आपको क्यों बताऊं कि इनसे मेरा क्या रिश्ता है? मैं आपको मैंने अपने पर्सनल मैटर में को जानने का कोई हक कब दिया है? मिस चिंकी, शायद आप भूल गई हैं क्या आप सिर्फ मेरी प्रोफेशनल दोस्त हैं। अपनी निजी ज़िंदगी में दखल देने का हक मैंने अभी आपको नहीं दिया। विकास के गुस्से से चिंकी को घूरते हुए कहा। तो चिंकी ने कहा, अच्छा तो मैं सिर्फ आपकी प्रोफेशनल दोस्त हूँ, तो उस रात पार्टी में आपने मेरे साथ रोमांस किस हक से किया? चिंकी ने जो गुस्से में कहने लगी। तो विकास ने कहा कि ओ प्लीज़ चिंकी, उसके लिए मैंने आपसे सॉरी बोल दिया और उस रात मैं नशे में था, लेकिन आप नहीं थी। आप चाहती तो मुझे अपने करीब आने से रोक सकती थी। विकास ने सख्त लहजे में जवाब दिया। तो सब जगह मेरा नाम आपके साथ जोड़ा जा रहा है और आप कहते हैं कि सब कुछ नशे में हुआ। एक लड़की की इज्जत की एक बार चली जाती तो दोबारा नहीं आती मिस्टर आकाश। आप ठहरे फेमस डॉक्टर और मैं एक छोटे से मिडिल क्लास परिवार से हूँ। मेरे लिए ज़िंदगी बहुत मुश्किल होती जा रही है। हर जगह अपना चेहरा छुपा कर जाना पड़ता है ताकि कोई मुझे पहचान ना सके। चिंकी जो आकाश को इमोशनली ब्लैकमेल करते हुए कहने लगी। उसकी बात सुनकर विकास को खुद की हरकतों पर शर्मिंदगी होने लगी। उसने बेबस नज़रों से अपना सर पकड़कर मूर्ति को देखा और जो दोनों की बातें बहुत ध्यान से सुन रही थी कि क्या होने वाला है वह भी जानना चाहती थी। तभी मूर्ति जो माही को कुर्सी पर बैठा दी और उसके नज़दीक आकर चिंकी से कहने लगी, सही कहा आपने, लड़की की इज्जत एक बार चली जाए तो वापस नहीं आती, लेकिन यह सब तो आपको तब सोचना चाहिए था जब आप अपने बॉस के साथ देर रात पार्टी में आई थी। और मिस चिंकी, यह सब अच्छी बातें शरीफ खानदान की लड़कियों पर अच्छी लगती हैं, आप जैसी खुले विचारों वाली लड़कियों पर तो बिल्कुल भी नहीं जचती, क्योंकि डॉक्टर बाबू को मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ, ये कभी ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे इन्हें किसी को सामने शर्मिंदा होना पड़े। और रही बात इज्जत की, तो सामने इतने बड़े डॉक्टर के साथ काम करके आपको वही खोई हुई इज्जत तो वापस भी मिल जाएगी, लेकिन ज़बरदस्ती रिश्तों का बंधन किसी पर थोपने से इज्जत के साथ रिश्तों की मिठास भी चली जाएगी। मूर्ति की बात सुनकर विकास के चेहरे पर शगुन और मुस्कान तैर आई। आप जानना चाहती हैं ना कि मैं कौन हूँ, तो सुनिए, मैं मूर्ति, एक ऐसी लड़की जिसने विकास जी के प्यार को समझने में बहुत देर कर दी, पर अब नहीं मिस चिंकी, आपको जो करना वो कर लीजिए। डॉक्टर बाबू सिर्फ मुझसे शादी करेंगे। मूर्ति ने विकास का हाथ थामकर उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा। तो वह कहने लगी, तो आप शरीफ लड़की हैं जो ना जाने किसका पाप विकास के गले बांधकर अपने प्यार का इजहार कर रही हैं, अच्छा बता रही हैं। आप जैसी करेक्टरलेस लड़की से विकास कभी शादी नहीं कर सकता। चिंकी ने मूर्ति को जैसे ही कहा तो विकास ने उसके गाल पर एक थप्पड़ रखकर कहा, माइंड योर लैंग्वेज चिंकी, मैंने जिस लड़की को आज तक प्यार किया है वो सिर्फ मूर्ति है और अब इसके अलावा किसी के बारे में नहीं सोच सकता मैं और ना ही कुछ गलत सुन सकता हूँ, समझी तुम? और यहाँ से चली जाओ और कभी लौट कर मत आना, कहकर उसने दरवाजे की तरफ इशारा कर दिया। आपको इस थप्पड़ का जवाब तो बहुत महंगा पड़ेगा मिस्टर आकाश, जो चिंकी जो गुस्से भरी नज़रों में कहने लगी और वहां से चली गई। मूर्ति जो माही को लेकर अपने घर चली जाती है, क्योंकि अब यह सब देखकर वह थोड़ा सहम गई और विकास अस्पताल के लिए तैयार होने मेंशन में चला गया और आईने में अपने बाल संवारते हुए उसे बार बार मूर्ति द्वारा कही सब दिमाग में आ रहे थे। आज मूर्ति ने पहली बार मुझसे खुद शादी की बात कही है, अब तो जल्दी ही उसे अपनी दुल्हन बनाकर मेंशन में ले आऊंगा। अब मुझे और मूर्ति को एक होने से कोई नहीं रोक सकता। तभी उसके मोबाइल की फोन की घंटी बजी। उसने कॉल रिसीव किया। देखा चौकीदार ने घबराते हुए कहा, साहब जी कमिश्नर साहब आपसे मिलने आए हैं अपनी पूरी टीम के साथ। अब मिस्टर डॉक्टर साहब ने हैरानी से कहा, कमिश्नर साहब तुम ऐसा करो, डॉक्टर विकास कहने लगे, उन्हें आने दो, और खुद भी नीचे जाने लगा। कमिश्नर साहब ने मेंशन में आते ही विकास से कहा, मिस्टर विकास, आपके खिलाफ एक लड़की ने छेड़छाड़ का जो आरोप लगाया है, केवल उसकी बात पर तो हम एफआईआर दर्ज नहीं करते, लेकिन उसके साथ कुछ गवाह भी आपके खिलाफ वही बोल रहे हैं जो पूरे मीडिया में छाया हुआ है। जय अगर आप जानते हैं कमिश्नर साहब तो सब सिर्फ मुझे फंसाने की साजिश है, विकास कहने लगा, क्योंकि अगर मैं उसे छोड़ता तो उसी समय विरोध कर सकती थी, फिर दो दिनों बाद उसे कैसे महसूस हुआ कि मैं उसे छेड़ रहा हूँ? विकास ने परेशान होकर कहा, उसकी बात सही है, क्योंकि यहाँ आने से पहले उसके व्यवहार में के बारे में गहनता से जानने के लिए उम्मीद अस्पताल जाकर आए, वहाँ से आपको पता चलेगा चिंकी आपसे एक तरफा प्यार करती है। कमिश्नर साहब ने जो विकास के कंधे पर हाथ रखकर कहा, तो वह कहने लगा, हाँ सर, जब से सोशल मीडिया पर मेरे साथ उसकी फोटोज वायरल हुई हैं, वह मुझ पर शादी के लिए दबाव बना रही है, लेकिन मैं किसी और से प्यार करता हूँ। विकास ने मूर्ति के घर की तरफ देखकर कहा, आप बेफिक्र रहिए डॉक्टर विकास, क्योंकि आपकी उम्मीद अस्पताल ने सबका दिल जीत रखा है। आपके खिलाफ कुछ भी सुनने से पहले इस बात की तह तक हम जरूर जाएंगे, कमिश्नर साहब ने कहा और वहां से चले गए। कमिश्नर साहब को मेंशन से बाहर जाते देख मूर्ति एकदम घबरा गई। वह माही को दुलारी के पास छोड़कर विकास के पास गई और विकास अस्पताल जाने के लिए बाहर ही आ रहा था। मूर्ति को घबराए हुए देखकर उसने पूछा, क्या हुआ मूर्ति, आप डरी हुई क्यों लग रही हैं? तो मूर्ति कहने लगी, वो पुलिस क्यों आई थी, चिंकी जी ने कुछ नया बवाल कर दिया। तो मूर्ति ने पूछा, तो विकास कहने लगा, हाँ मूर्ति, मुझ पर छेड़खानी का आरोप लगाया है, पर आप चिंता मत कीजिए, मेरा व्यवहार लोगों से इतना कमजोर नहीं है कि किसी की सुनी सुनाई बातों में आकर मुझे जेल में डाल देंगे। यही लाचार और बेबस मरीज आज मेरे सम्मान के लिए खड़े हैं। मूर्ति विकास की जो उसकी आंखों में देखकर कहने लगा, बोला ठीक है विकास जी, आप अस्पताल के लिए जाइए, हम शाम को बात करते हैं, कहकर मूर्ति वापस अपने घर की तरफ चली गई। अगर तुम्हारा साथ रहा तो मैं पूरी दुनिया से लड़ जाऊंगा मूर्ति, चिंकी तो बहुत छोटी चीज है, विकास ने मूर्ति को एकटक घूरते हुए मनी मन कहा। विकास की गाड़ी जैसी दरवाजे से बाहर निकली, मीडिया ने उसे चारों तरफ से घेर लिया और वही बेतुके सवाल पूछने लगे और विकास ने गाड़ी के शीशे चढ़ाए और उन्हें अनदेखा करके वहां से जाने लगा। आगे अस्पताल में भी उसके जाने से पहले मीडिया पहुंच गई और उसकी टाइट सिक्योरिटी ने उन्हें हटाकर विकास को अस्पताल के अंदर भेज रही थी। तभी किसी रिपोर्टर ने सवाल किया, सर सुना है आपके घर की एक नौकरानी से आप शादी करना चाहते हैं, जबकि वह पहले से एक बच्ची की माँ है। कहाँ आप हैंडसम ऊंचे दर्जे वाले फेमस डॉक्टर और कहाँ वह दो कौड़ी की नौकरानी। मूर्ति उसका नाम सुनते ही विकास ने अपनी मुट्ठी गुस्से में भींच ली और उसकी तरफ मुड़कर गुस्से में जवाब दिया, अपनी औकात में रहकर बात करो, मूर्ति कोई नौकरानी नहीं है, बल्कि वह एक स्वाभिमानी और इज्जतदार लड़की है जो अरबों का बंगला छोड़कर छोटे से घर में रह रही है, क्योंकि वह देश के घटिया लोगों को बहुत अच्छे से जानती है जो किसी की भी इज्जत उछालने से पहले एक दफ़ा नहीं सोचते।